राम राम है सभी को। तो आज स्टार्ट करने जा रहे हैं Compound Interest का पार्ट पहला। तो सिंपल है भाई, बिल्कुल बेसिक बता देता हूँ मैं इसको आपका पहला इससे स्टार्ट करने से पहले। तो क्या बेसिक फॉर्मूला है इसका कि कंपाउंड अमाउंट बराबर होती है principal one plus bracket one plus में आर बटे में हंड्रेड और मल्टीप्लाई होता है टाइम, ठीक है। तो कंपाउंड अमाउंट क्या होता है हमारे पास? कंपाउंड अमाउंट होता है जिसमें हमारा जो हमारा मूल धन होता है जिसको हम देते हैं दूसरे को, मूलधन जमा में इंटरेस्ट, Compound Interest, ब्याज जमा में हमारी जो राशि हमने दे रखी है वो होती है हमारी कंपाउंड अमाउंट। तो कंपाउंड अमाउंट ये यहाँ पर आएगी। पी का मतलब होता है प्रिंसिपल, are का रेट जो कि हम किस रेट पे किसी को पैसे देते हैं, और टाइम आपको पता है सारा को समय, ठीक है। तो ये तो होगा मेन इसका फॉर्मूला। और जैसे जैसे क्वेश्चन आगे बढ़ते जाएंगे मैं सारे की शॉर्ट ट्रिक बताता रहूँगा उनकी। तो जितने भी क्वेश्चन आए हुए हैं जो मैं कराऊंगा पेपर में, ये सारे के सारे पेपर में आए हुए हैं और सारी की सारी टाइप कवर हो जाएंगी आपकी अगर ये क्वेश्चन कर लेते हो। मेरे ख्याल साठ सत्तर क्वेश्चन है, इसमें आपकी सारी की सारी टाइप कवर हो जाएंगी। तो जितने भी क्वेश्चन कराऊँ भाई ध्यान से और उनके नोट्स बना लेना, पेन कॉपी लेकर बैठा करो और साथ साथ में उनके नोट्स बनाते रहा। तो Compound Interest का पार्ट फर्स्ट है, वीडियो ना पूरी देखना, अगर बढ़िया लगे तो लाइक और सब्सक्राइब जरूर कर दियो। तो देखो पहला क्वेश्चन क्या कह रहा है, find compound interest and compound amount for rupees दस हजार एट the तीन percent rate in two year. देखो रेट दे दिया हमारे को कितना, तीन परसेंट का, उसके बाद प्रिंसिपल दे दिया दस हजार का। उसके बाद हमने Compound Interest और कंपाउंड अमाउंट दोनों का दोनों पता लगाना हमने दो साल में, टाइम दे दिया है टू ईयर का। तो सिंपल फॉर्मूले से भी हम पता लगा सकते हैं क्या होता है, कंपाउंड अमाउंट बराबर होती है हमारे पास क्या, प्रिंसिपल वन प्लस में आर कितना है थ्री बटे में सौ और गुणा में ऊपर आती है पावर टाइम की। तो कंपाउंड अमाउंट हमारे यहाँ से कितना आ जाएगा, तो ये हो जाएगा गुणा में एक सौ तीन बटे सौ, तो दो जीरो तो भाई ये दो जीरो गई और इस दो जीरो तो ये दो जीरो गई, तो एक सौ तीन ने एक सौ तीन तक मल्टीप्लाई कर लेंगे हम, तीन तीन नौ, ये हो जाएगा तीन जीरो एक, तो कितना आ गया one zero six zero nine. तो ये तो आ गई हमारी कंपाउंड अमाउंट का अमाउंट। कंपाउंड अमाउंट का मतलब क्या है, प्रिंसिपल भी है इसमें Compound Interest भी है। प्रिंसिपल है कंपाउंड, प्रिंसिपल कितना हमारे पास दस हजार, तो ये तो आ गई कंपाउंड अमाउंट सी ए।
वन सिक्स जीरो नाइन। उसके बाद हमने क्या निकालना, ब्याज और निकालना। ब्याज निकालना तो क्या करेंगे, दस हज़ार में तो दस हज़ार छः सौ नौ घटा दें, कितना आ जाएगा सिक्स जीरो नाइन आ जाएगा सीधा ब्याज हमारा। ये हो गया ब्याज, ये हो गया कंपाउंड अमाउंट। तो ये हो गया हमारा पहला क्वेश्चन कंप्लीट। उसके बाद आती है भाई शॉर्ट तरीके की बात। शॉर्ट तरीका मैंने आपको प्रॉफिट लॉस और PERCENTAGE में एक फॉर्मूला बताया, दो PERCENTAGE या प्रॉफिट लॉस कुछ भी दे रखा हो तो हम उनको दोनों का इंक्लूड एक में कैसे करेंगे। तो ये है भाई हमारे पास इसका formula, plus minus A plus minus B plus minus A गुणा में बी बटे सौ। ये देखो रेट क्या दे रहा है, तीन तीन परसेंट का दे रखा है, कितने साल के लिए रखा है, दो साल के, तो तीन तीन परसेंट हमने दो बार लेना पड़ेगा और इनको मिलाकर हमने एक बनाना पड़ेगा। तो देखो कितनी आ जाएगा रेट, कितना आ जाएगा। हम भाई देखो रेट को हम सीधा ऐड करके क्यों नहीं लिख सकते, जैसे तीन और तीन छह परसेंट करके सीधा कर देते, तो ये काम होता है ऐड करके सीधा सिंपल इंटरेस्ट में। लेकिन Compound Interest में क्या होता है, ब्याज के ऊपर ब्याज लगता है, इसलिए हमने दोनों के दोनों PERCENTAGE इंक्लूड करने के लिए इस फॉर्मूले की जरूरत पड़ेगी। तो फॉर्मूले में रखें क्या करें, A plus B plus A गुणा में बी बटे में सौ, तीन और तीन छः, तीन तीन नौ और ये हो जाए नौ बटे में सौ, तो कितना आ जाए पॉइंट जीरो नौ, तो कितना आ जाए सिक्स पॉइंट जीरो नाइन। तो जो ये है ना हमारे पास, ये six point zero nine percent ब्याज है मिलेगा किसके ऊपर, दस हजार के ऊपर, ठीक है। तो ये दोनों चीज निकाल सकते हैं हम, क्या क्या निकाल सकते हैं। ब्याज निकालना तो क्या करेंगे, दस हजार का six point zero nine percent निकाल लेंगे, ठीक है। Six point zero nine percent निकालेंगे तो पॉइंट एक परसेंट के नाम का सौ आ गया, और इसका पॉइंट हटाओगे तो सौ और आ जाएगा, चार जीरो तो ये चार जीरो के कितना आ गया छः सौ नौ। तो यह तो एक बात होगी। और दूसरी बात कंपाउंड अमाउंट, कंपाउंड अमाउंट क्या आएगा, प्रिंसिपल, प्रिंसिपल सौ परसेंट है, और उसके बाद Compound Interest, Compound Interest कितना हमारे पास six point zero nine percent. तो दस हजार का जब हम क्या करेंगे सौ में छः छः पॉइंट जीरो नौ ऐड करते हैं तो कितना जाए एक सौ छः पॉइंट जीरो नौ इतना परसेंट, और पॉइंट हटाएंगे तो सौ एक और आओगा, तो ये दो जीरो तो दो जीरो तो कितना आ गया one zero six zero nine. तो ये आ गई हमारे पास कंपाउंड अमाउंट, ये कंपाउंड अमाउंट आ गई, ये आ गई हमारे पास Compound Interest, तो one zero six zero nine और सिक्स जीरो नाइन। तो बहुत सिंपल तरीका है इसका, इंक्लूड करके दोनों के दोनों PERCENTAGE, ठीक है। आगे एक और क्वेश्चन आप प्रैक्टिस हो जाएगी तो आपका बिल्कुल तैयार हो जाएगा। Find the find with which principal compound amount will be rupees two eight zero nine for two years at the rate of six percent per annum compounded annually. तो दो तरीके से करने के क्या दे रखा है, हमारे कंपाउंड अमाउंट दे रखी है सी ए की वैल्यू, और हमने प्रिंसिपल निकालना है। तो सी ए तो दे दिया हमारे को कितना two eight zero nine, time दे दिया कितना टू इयर्स का, रेट दे दिया सिक्स परसेंट का, और ये जो ब्याज लग रहा है वो साल का लग रहा है।
तो हम फॉर्मूले में पुट कर देंगे कंपाउंड अमाउंट किसके बराबर होती है, प्रिंसिपल वन प्लस में आर बटे में हंड्रेड और पावर आती है टाइम की, ठीक है। तो प्रिंसिपल इन्हें सोल्व कर लेंगे आगे हम फिर दोबारा, टू थ्री जा सिक्स, पचास पे जाएगा ये हो जाएगा पी इंटू में तिरपन बटे में पचास गुणा में तिरपन बटे में पचास, ठीक है। तो प्रिंसिपल की वैल्यू क्या आ जाए हमारे पास, टू एट जीरो नाइन गुणा में पचास गुणा में पचास और तिरपन गुणा में तिरपन, ठीक है। तो तिरपन तिरपन ये पूरा पूरा कट जाए भाई, काट के देख लेना। प्रिंसिपल कितना आ जाए हमारे पास, पच्चीस सौ रुपये आ जाए इसका, सिंपल सा, ठीक है। पच्चीस सौ आ गया प्रिंसिपल इसका। उसके बाद आता है क्वेश्चन नंबर तीसरा। उसके बाद अगले क्वेश्चन में देखो क्या कह रहा है, बीस परसेंट वार्षिक की दर से चार हजार रुपये पर डेढ़ साल पर मिश्र धन और चक्रवृद्धि ब्याज ज्ञात ज्ञात कीजिए, जबकि ब्याज प्रति छमाही संयोजित किया जाता है। क्या कह रहा है कि ब्याज हमें छः छः महीने के इंटरवल में देना है, छः महीने फिर छः महीने फिर छः महीने, देखो छः छः बारह, ये हो गया डेढ़ साल पूरा, ठीक है। तो वो कह रहा है बीस परसेंट तो है एक साल का, पूरे साल का बीस परसेंट, तो छः महीने कितना होगा भाई दस परसेंट, इसका दस परसेंट, फिर इसका दस परसेंट, ठीक है। दस दस परसेंट तीन बार लग गया, मतलब तीन साल तीन टाइम लग गया। और उसके बाद क्या दे रखा है, प्रिंसिपल दे रखा है चार हजार, टाइम मिल गया हमने तीन का, रेट मिल गया दस परसेंट ही, क्योंकि हमारा ये होता साल का, तो आधे साल का दस परसेंट हो जाए, बीस का आधा। उसके बाद कंपाउंड अमाउंट निकाल सकते हैं हम, कंपाउंड अमाउंट किसके बराबर हो जाएगी, प्रिंसिपल वन प्लस में रेट कितना हमारे पास दस परसेंट, और टाइम कितना, कितनी बार लग रहा है, एक दो तीन बार लग रहा है, तो तीन ऊपर आ जाए इसकी पावर, तो कितना हो जाए एक बटे दस। कंपाउंड अमाउंट किसके बराबर आ जाएगी, चार हजार गुणा में ग्यारह बटे दस, ग्यारह बटे दस और ग्यारह बटे दस। तो भाई देखो तीन जीरो है, तीन जीरो तो जीरो की जीरो ये काटेंगे, तो कंपाउंड अमाउंट में हमने जब इसको मल्टीप्लाई करेंगे आप अपने पास आ जाएगा five three two four compound amount. Compound amount क्या मतलब है इसमें कि हमारा Compound Interest भी है और जमा में प्रिंसिपल भी है, ठीक है। तो हमने क्या इंटरेस्ट इंटरेस्ट निकालना है सिंपल, तो क्या करेंगे इसमें तो हम प्रिंसिपल घटा देंगे, तो कितना आ जाएगा five three two four minus में चार हज़ार, तेरह सौ चौबीस आ जाएगा, सिंपल सी बात है। तो तेरह सौ चौबीस हो गया Compound Interest और तिरपन चौवन होगी कंपाउंड अमाउंट। कंपाउंड अमाउंट का मतलब होता है प्रिंसिपल जमा में Compound Interest, और ये हमारा खाली सी आई, ठीक है। तो ये क्वेश्चन हो गया सोल्व। उसके बाद देखो क्वेश्चन नंबर चौथा, चौथे में क्या करा भाई, find compound interest for rupees पच्चीस सौ in half year at the rate of आठ percent per year while interest while interest is compounded quarterly. Quarterly का मतलब होता है एक चौथाई, मतलब साल में कितने चार हिस्से, बारह न चार तक खड़े हो, क्योंकि साल में होते हैं बारह महीने बटे में चार कर दें, क्वार्टर का मतलब होता है चार।
तो तीन तीन महीने के हिसाब से लगेगा हमारा ब्याज, ठीक है। Find compound interest for rupees पच्चीस सौ, मतलब प्रिंसिपल दे दिया हमारे को पच्चीस सौ। In half year, in half year at the rate of आठ परसेंट पर ईयर। देखो हाफ ईयर का हमने निकालना, मतलब हाफ ईयर कैसे बनेगा, और तीन तीन महीने के हिसाब से बनाना, तीन और तीन, मतलब तीन तीन महीने का दो बार ब्याज लगेगा, और आठ परसेंट है साल का ब्याज, एक साल का ब्याज है आठ परसेंट, तो तीन महीने का निकाल सकते हैं भाई हम। तो क्या दे दिया देखो आठ परसेंट दे दिया है एक साल का, मतलब बारह महीने का, तो तीन महीने का निकालना हमने, तो एक महीने का कितना हो जाएगा आठ बटे में बारह, और तीन महीने का कितना हो जाएगा गुणा में तीन, तो तीन चौके बारह और फोर टू एट, तो दो परसेंट आ जा भाई, तो तीन महीने का, तो दो परसेंट यहाँ लगेगा, दो परसेंट यहाँ लगेगा, समझ गए। प्रिंसिपल हमारा इतना है, निकालना क्या हमने कंपाउंड अमाउंट, ठीक है। Find compound interest, compound interest निकालना है, तो पहला कंपाउंड इंटरेस्ट के निकालेंगे हमने, सिंपल पहला फॉर्मूला होता है कंपाउंड अमाउंट का बराबर होता है पच्चीस सौ वन प्लस में आर, मतलब रेट कितना दो परसेंट का, कितनी बार लग रहा है दो बार, तो दो आ जाएगा इसके ऊपर। तो भाई कंपाउंड अमाउंट आ जाएगी, ये कट जाए पचास पे, पच्चीस सौ गुणा में इक्यावन बटे पचास गुणा में इक्यावन बटे पचास, इक्यावन बटे पचास ये एल सी एम लेकर यहाँ आया भाई, ठीक है। तो ये तो क्या पूरा का पूरा कंपाउंड अमाउंट किसके बराबर आ जाएगी इक्यावन गुणा में इक्यावन, जो कि किसके बराबर होएगा एक जीरो एक छब्बीस जीरो एक के बराबर। ये कंपाउंड अमाउंट ये आएगी और प्रिंसिपल इतना, तो ब्याज कितना होगा भाई बताओ, एक सौ एक रुपये होगा कि नहीं होगा, क्योंकि छब्बीस सौ एक में और पच्चीस सौ में कितना फर्क है एक सौ एक का, तो ब्याज आ गया हमारा एक सौ एक रुपये का। इसका वो परसेंटेज के निकाल से आप तो निकाल सकते थे, क्या हुआ था हमारा तीन तीन परसेंट दो दो परसेंट आया था दो साल के लिए, मतलब दो दो परसेंट हमने दो बार लगाना था, समझ गए इतना। तो दोनों परसेंटेज का हम एक बना लें, कैसे बनाते हैं two plus two plus two into में टू बाई में हंड्रेड, तो दो दो चार और दो दो चार पॉइंट जीरो चार, तो यह फोर पॉइंट जीरो फोर। तो हमने खाली ब्याज ब्याज निकालना, तो क्या करेंगे point four point zero four percent निकाल देंगे इसका, एक जीरो गई या दो जीरो और आ गई, दो जीरो तो दो जीरो गए, पच्चीस चौके सौ और चार तो जाओ चार एकम चार चार, तो एक सौ एक रुपया आ गया इसका ब्याज। तो सीधा हम ब्याज भी निकालते, क्या था दो दो परसेंट का था भाई, उनकी परसेंटेज एक बना लेंगे और वह चार पॉइंट जीरो चार परसेंट ब्याज होगा उसका, तो जो कि बराबर आएगा हमारा एक सौ एक रुपये के। पांचवा क्वेश्चन देखो भाई बहुत बढ़िया है। In if population of a city is decreasing at the rate of चार percent, if present population is पंद्रह छह सौ पच्चीस, then what will the population of city after three years. तो मैंने सिटी की जो पॉपुलेशन बतानी है तीन साल के बाद कितनी होगी।
तो देखो ये तरीका है भाई दो करने का। एक तो हम इस कंपाउंड अमाउंट वाले फॉर्मूले से कर सकते हैं। क्या होता है, पहले तो जो पॉपुलेशन हुई स्टार्टिंग में और वन बाई में अगर इंक्रीज हो रही तो प्लस का साइन आ जाएगा, और डिक्रीज हो रही तो वन बाई में आर बटे में हंड्रेड, और कितनी बार इंक्रीज या डिक्रीज हुई है वो वाला टाइम आ जाएगा हमारा यहाँ पर, ठीक है। और स्टार्टिंग की पॉपुलेशन आएगी यहाँ पर और बाद की आ जाएगी यहाँ पर, आफ्टर पॉपुलेशन जो इंक्रीज होने के डिक्रीज होने के बाद आएगी। If the population of city is decreasing at the rate of चार परसेंट, रेट दे दिया चार परसेंट का, डिक्रीजिंग है मतलब माइनस का साइन हुआ, प्रेजेंट पॉपुलेशन है पंद्रह छः सौ पच्चीस, मतलब ये हो गया हमारे पास principal. Then what will the population after three years, मतलब तीन साल का टाइम दे दिया है। तो कितने किसके बराबर आ जाएगी, पंद्रह छः सौ पच्चीस, वैल्यू पुट कर देंगे सिंपल, वन माइनस में चार बटे में सौ, टाइम कितना दे दिया थ्री इयर्स का दे दिया। तो क्या करेंगे देखो पच्चीस पर चला जाएगा यो, गुणा में पच्चीस में दे गया चौबीस बटे पच्चीस गुणा चौबीस बटे पच्चीस गुणा चौबीस बटे पच्चीस, इसमें सोल्व करके क्या आएगा, तो पच्चीस पच्चीस और पच्चीस ना तीनों गुणा करोगे ना तो इसके बराबर आएगा पंद्रह छः सौ पच्चीस के। और आंसर क्या हो जाएगा हमारे पास, ये जो ऊपर वाला है तो चौबीस ने तीन बार मल्टीप्लाई कर दो कितना आ जाएगा भाई हमारे पास तेरह हजार आठ सौ चौबीस। तो ये तो था इसका एक तरीका। उसके बाद बता रहा हूँ इसका दूसरा तरीका। दूसरे में क्या है, जैसे हमने प्रेजेंट पॉपुलेशन मान ली भाई किसी भी शहर की पंद्रह छः सौ पच्चीस, ठीक है, डिक्रीज कर रही है तीन बार चार चार परसेंट के हिसाब से, मतलब सौ में तो चार गए भाई, छियानवे बटे सौ, छियानवे बटे सौ और छियानवे बटे सौ, तो यहाँ जो पॉपुलेशन आ गया डिक्रीज होगा अभी, क्यों आगे जैसे हम इसने काट देंगे फोर टू जा एट और फोर फोर जा सिक्सटीन और ट्वेंटी फाइव पे वो है चौबीस बटे पच्चीस, चौबीस बटे पच्चीस, जो मैंने वो बताया था उस वाले तरीके से पच्चीस थे सारा सारा कट जा, चौबीस ने तीन बार मल्टीप्लाई करा हुआ तेरह आठ सौ चौबीस, ठीक है। ये होगा दूसरा तरीका इसका। अगला क्वेश्चन क्या है भाई, अगला क्वेश्चन बिल्कुल सेम है। If population of city is decreasing at the rate of four percent, if present population is पाँच सतावन हजार छः सौ, then what will the population after two years. Simple है, प्रेजेंट पॉपुलेशन दे रखी है सतावन हजार छः सौ, क्या करेंगे हम, decreasing at the rate of four percent, छियानवे बटे सौ गुणा में छियानवे बटे सौ, दो बार क्यों करा क्योंकि दो साल बाद का बताना हमने, तो इसने काटोगे तो हमारे पास इसका आ जाएगा आंसर, ठीक है। ये अपने आप करके देखना, बासठ हज़ार पाँच सौ पीछे आंसर की मैं देख लेना इसका आंसर। आंसर बता देता हूँ मैं इसका। ये क्वेश्चन में थोड़ी दिक्कत आ गई, जैसे क्वेश्चन गलत पढ़ लिया हमने। यदि शहर की जनसंख्या में चार परसेंट की दर से घट रही है, चार परसेंट की दर से घटने लग रही है, और यदि वर्तमान मतलब ये पास्ट में तो होता रहा है एक्शन, क्या कहना चाह रहा है क्वेश्चन थोड़ा गलत पढ़ लिया है।
कि भाई फिलहाल हमारे पास कोई भी पॉपुलेशन थी उसमें क्या है, चार परसेंट से घटी, फिर बढ़ गई, फिर उसके बाद चार परसेंट से घटी, और फिर जो प्रेजेंट दे रखी है ना वह आया दे रखी है सतावन हजार छह सौ। तो इस वाले अमाउंट का हमें पता नहीं है, तो इस पर लगेगा भाई एक्स गुणा में छियानवे बटे सौ, क्योंकि घट रही है, फिर छियानवे बटे सौ, और जो दो बार घटकी है ना, ये दो बार दो साल घटी है, दो साल घटने के बाद कितनी हो गई सतावन हजार छह सौ के बराबर हो गया। तो ये ऐसे होगा क्वेश्चन। तो इसमें काटेंगे तो चौबीस बटे पच्चीस, ये होगा चौबीस बटे पच्चीस, एक्स की वैल्यू क्या जाएगी, तो चौबीस ना चौबीस पाँच सौ छिहत्तर पे जाओ सीधा, तो यहाँ तो हंड्रेड आ जा, तो पच्चीस पच्चीस छः सौ पच्चीस वहाँ जाकर मल्टीप्लाई करेंगे तो एक्स की वैल्यू क्या आ जाएगी six two five double zero. तो दो साल पहले थी उसकी population six two five double zero. ठीक है भाई, तो ऐसे होएगा क्वेश्चन, क्योंकि मारता है इस टाइम की देर क्या है पॉपुलेशन। उसके बाद जो फाइनल बनी है ना वो है पाँच हज़ार छिहत्तर सतावन हज़ार छः सौ। तो ये हमने एक्स मान लिया, छियानवे मतलब चार परसेंट से डिक्रीज हुई, फिर चार परसेंट से डिक्रीज हुई, फिर बढ़ गया ये सतावन हज़ार छः सौ। तो एक्स की अमाउंट हमने निकाली कितनी है, छः हज़ार बासठ हज़ार पाँच सौ। उसके बाद देखो अगले क्वेश्चन में क्या करें, if the population of total population of city is पचास हज़ार, पहले स्टार्टिंग की देर किया, population is increasing by दस percent in the first year and increase by बीस percent in the next year, find the total population of the two year. देखो फिलहाल की पॉपुलेशन पहले साल इंक्रीज हुई है दस परसेंट, मतलब एक सौ दस बटे सौ, और दूसरे साल कितनी हुई है एक सौ बीस बटे सौ के हिसाब से। तो ये हो गया, यहाँ तो हो गया टू सिक्स जा ट्वेल्व, टू फाइव जा टेन, एक जीरो तो एक जीरो गई, पाँच पे एक हज़ार आ गया, ग्यारह न करोगे कितना हो जाए ग्यारह हज़ार, और फिर छः तक करोगे तो हो जाए छियासठ हज़ार के बराबर। ठीक है, तो ये हो गया भाई हमारा सातवें का आंसर। उसके बाद देख लो आठवां क्वेश्चन। आठवें क्वेश्चन में क्या कह रहे हैं, अगला क्वेश्चन बिल्कुल सेम वही, if the total population of city is one lakh, एक लाख मतलब पाँच zero, population is increase by दस percent in the first year, मतलब पहले साल हुई एक सौ दस बटे सौ होगी, उसके अगले साल क्या हो गया रिड्यूस बाय दस परसेंट मतलब नब्बे बटे सौ होगी। Find the total population after the two years, ये हमने वैल्यू निकालनी है, तो किसके बराबर हो जाएगी भाई, तो दो दो चार जीरो चार जीरो काट दो तो सीधी। उसके बाद क्या करना, ग्यारह निन्यानवे एक जीरो दो जीरो और एक जीरो इसकी, तो निन्यानवे हज़ार आ गई हमारे पास इसकी वैल्यू। ठीक है, उसके बाद देखो क्वेश्चन अगर अगले वाला, अगले वाले में क्या कह रहा है, Compound interest four rupees एक हजार is rupees तीन सौ इकतीस three years, find the rate of interest. देखो सिंपल सी बात है, Compound interest दे रखा भाई, कितना है थ्री थ्री वन, कितने पे है, मतलब प्रिंसिपल दे रखा है एक हजार रुपये, टाइम दे रखा है तीन साल का। फॉर्मूला क्या है हमारे पास, कंपाउंड अमाउंट बराबर प्रिंसिपल प्लस में वन बाय में आर बटे में हंड्रेड इंटू में टाइम। देखो हमारे पास क्या क्या है, प्रिंसिपल है, टाइम भी है, कंपाउंड अमाउंट हम निकाल सकते हैं। कंपाउंड अमाउंट क्या होता है, प्रिंसिपल जमा में सी आई, प्रिंसिपल भी है सी आई भी है, तो कंपाउंड अमाउंट हम निकाल सकते हैं। कंपाउंड अमाउंट कितना हो जाएगा भाई, वन थ्री थ्री वन, क्योंकि एक हज़ार में तीन सौ इकतीस जमा कर दो कितना हो जाएगा एक एक हज़ार तीन सौ इकतीस। प्रिंसिपल कितना है एक हज़ार रुपये का, टाइम कितना है थ्री साल का, तो एक हज़ार इसके बटे में ले जाओ वन थ्री थ्री वन बटे में एक हज़ार, तो ये तो हो जाएगी भाई दस का क्यूब नीचे और ऊपर वाला बन जाएगा ग्यारह का क्यूब, क्योंकि ग्यारह का क्यूब <coughs> ठीक है। उसके बाद यहाँ भी पावर तीन है तो यहाँ भी पावर तीन है, तो तीन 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 कट गया। वन प्लस में आर बटे में हंड्रेड है ग्यारह बटे दस, यो वन वहां जा क्या करेगा माइनस करेगा, यो क्या बढ़ जाएगा वन बाय में टेन, क्योंकि ग्यारह में तो दस गए, एक बाय दस हो गया। तो आर की वैल्यू क्या आ जाएगी, आर बटे में सौ दे दिया हमारे पास वन बाय टेन, तो आर की वैल्यू क्या आ जाएगी भाई हंड्रेड गुना में वन बाय टेन, जो कि बराबर आ जाएगा दस परसेंट के। ठीक है, बिल्कुल सिंपल सवाल था, समझाने के चक्कर में इतना लंबा खींचा नहीं, इतने लंबे सवाल होते नहीं भाई, ये बहुत सिंपल तरीका है और कति बेसिक तरीके से एक फॉर्मूले तक करा रहा हूँ सारा का सारा चैप्टर। ठीक है, उसके बाद देखो दसवां क्वेश्चन बहुत बढ़िया क्वेश्चन है। At what rate of compound amount of rupees आठ सौ will be आठ सौ बयासी, मतलब प्रिंसिपल दे रखा आठ सौ और कंपाउंड अमाउंट मतलब इसमें प्रिंसिपल भी है और इंटरेस्ट भी है, तो इंटरेस्ट बता सका भाई कोई है कितना है, इंटरेस्ट होगा बयासी रुपये, सीधी सी बात है क्योंकि आठ सौ रुपये तो प्रिंसिपल है इसमें। टाइम दे दिया टू ईयर्स का। At what rate of interest, rate of interest निकालना, कंपाउंड अमाउंट बराबर होती है प्रिंसिपल जो कि आठ सौ वन प्लस में आर बटे में हंड्रेड और पावर कितनी है टाइम की, टू ईयर्स का टाइम दे रखा है, तो आठ सौ बयासी बटे में आठ सौ आर बटे आर बटे हंड्रेड टाइम देता है दो साल का, तो इन्हें काट लो, टू फोर जाए टू फोर जाए टू वन जाए टू, चार सौ, तो ये तो हो गया बीस का स्क्वायर चार सौ। ऊपर वाला किसका स्क्वायर होगा बता रखिए मैंने स्क्वायर वाली वीडियो में, दो दो के पेयर बना लो, एक का किसके पीछे आता है, एक तो आता है एक के, एक का एक के उसमें, क्योंकि एक का स्क्वायर एक यूनिट डिजिट वन, एक नाइन का स्क्वायर करेंगे एट्टी वन आएगा यूनिट डिजिट वन, तो ये एक और नौ का स्क्वायर के मतलब यूनिट डिजिट आ सकती है एक या नौ। उसके बाद रहेगी अगली वाली वैल्यू, अगली वाली वैल्यू क्या कहती है कि भाई जो हमारा स्क्वायर है, जैसे वन का स्क्वायर वन, टू का स्क्वायर आ जाता है फोर, तो ये दो के स्क्वायर का पूरा पूरा जा रहा है भाई इक्कीस और उनतीस हो सकता है इसका, ठीक है। तो हमने क्या बताया, दो को एक बड़ी पावर तो मल्टीप्लाई करना, कितना हो जाए छः, और फिर ये कंपेयर करनी है छः, ये चार छः से छोटा है बड़ा, तो छः चार छः से छोटा है तो ये हमने छोटे वाली अमाउंट लेनी पड़ेगी। तो ये चार सौ इकतालीस किसका स्क्वायर हो गया, इक्कीस का हो गया होल स्क्वायर। अगर ये चीज़ समझ में नहीं आई है तो वीडियो है अपनी Number System वाले चैप्टर में है finding square and square roots, उसके नाम पर सर्च मार लेना I C S finding square and square roots I C S, आपके आगे वीडियो आ जाएगी, उसमें मैंने बता रखा है तो देख लेना, ठीक है। तो इक्कीस बटे बीस आ गया, वन प्लस में आर बटे हंड्रेड, ये भी हो जाए स्क्वायर, क्योंकि हमने स्क्वायर निकाला तो दो की पावर दो की पावर गई, तो वन प्लस में आर आर बटे हंड्रेड किसके बराबर आ जाएगा, वन में आगे आर करेगा माइनस करेगा वहां जाकर, तो ये हो जाए एक बटे बीस, आर की वैल्यू काटेंगे तो सौ वहां जाकर करेगा मल्टीप्लाई, बीस पंजे हो जाएगा सौ, तो पाँच परसेंट आ जाए हमारा इसका आंसर, ठीक है। अगले बारहवें क्वेश्चन में क्या करा, find time in which compound interest for rupees पच्चीस सौ will be तीन सौ नौ at the rate of six percent per annum, मतलब प्रिंसिपल दे दिया है पच्चीस सौ रुपया, Compound Interest दे दिया है तीन सौ नौ रुपये का, रेट दे दिया है सिक्स परसेंट का। फिर हमने क्या निकालना, टाइम निकालना भाई, टाइम कितना आएगा हमारे पास। देखो प्रिंसिपल है, सिंपल इंटरेस्ट है, तो कंपाउंड अमाउंट निकाल सकते हैं हम, कितना आ जाएगा पच्चीस सौ जमा में तीन सौ नौ, तो ये हो गया नौ जीरो आठ टू एट जीरो नाइन आया हमारे पास कंपाउंड अमाउंट। फॉर्मूले में पुट कर देंगे, कंपाउंड अमाउंट बराबर होती है प्रिंसिपल के, प्रिंसिपल फिर आगे आ जाए वन प्लस में आर बटे में आर तेरे का सिक्स परसेंट का, और ऊपर आ जाए टाइम, जो टाइम हमने निकालना है, ठीक है। तो हम इसमें निकाल दें टू थ्री जा सिक्स, ये हो जाएगा पचास पर, तो two eight zero sorry two eight zero nine बटे में पच्चीस सौ बराबर किसके आ जाएगा वन प्लस में वन प्लस में इसमें एल सी एम लेकर करेंगे तो आ गया तिरपन बटे में भाई पचास। तो हमने बेस बिल्कुल सेम बनाना है यहाँ पर, ठीक है। तो क्या करेंगे हम, पच्चू पच्चू पच्चीस काटना नहीं भाई, क्या करना हमने इसका जो मतलब तिरपन का हमने लेना है स्क्वेयरिंग, तो टू एट जीरो नाइन होता होता तिरपन का स्क्वायर और ये हो जाए पचास का स्क्वायर, ठीक है। और यहाँ क्या है तिरपन बटे पचास इंटू में टाइम, देखो बेस सेम है तो पावर इसकी दो है, इसकी है टी, तो पावर में हम कंपेयर कर सकते हैं तो टी बराबर आ जाएगा दो के। अगर बेस सेम होता है तो हम पावर को कंपेयर कर सकते हैं, ऊपर वाली पावर जो भी यहाँ पर होती है। तो यह क्या है, तिरपन का स्क्वायर, यह है पचास का स्क्वायर, तो स्क्वायर का मतलब होती है पावर दो, और यहाँ है हमारी पावर टी, तो टी बराबर हो गया दो के। ठीक है, तो ग्यारह बारहवें का आंसर आएगा हमारे पास डी। उसके बाद क्वेश्चन देख लो भाई तेरहवां, तेरहवें में क्या करा है, at what rate of interest a sum of money become nine times in two year at the rate of compound interest. क्या करा भाई देखो, at what rate of interest a sum of money become nine times, मतलब हमने मान लिया पहले थी हमारे पर प्रिंसिपल नौ पी, तो क्या कह रहा है उसको हमने बनाना है नौ पी। नौ पी में क्या है हमारे पास, Compound Interest है और जमा में प्रिंसिपल है, ये खाली हमारे पास प्रिंसिपल है। टाइम कितना दे दिया हमारे को, टू इयर्स का। रेट हमने करना है फाइंड आउट, तो सिंपल कुछ नहीं करना हमने, सिंपल फिर फॉर्मूले में पुट कर देना, वो अपने आप सब कुछ काट कर दे देगा। ठीक है, तो कंपाउंड अमाउंट किसके बराबर होगी भाई, देखो नाइन पी, आधे बाल इसमें बिचड़ होते क्योंकि मैंने सिंपल इंटरेस्ट में से माइनस कराया था, क्योंकि सिंपल इंटरेस्ट का फॉर्मूला क्या था भाई, सिंपल इंटरेस्ट बराबर प्रिंसिपल गुणा में रेट गुणा में टाइम बटे में सौ। तो यहाँ खाली सिंपल इंटरेस्ट होता है, ब्याज ब्याज सिर्फ। लेकिन जो Compound Interest का फॉर्मूला होता है ये होता है ये पी वन प्लस में आर बटे में हंड्रेड इंटू में टाइम। कंपाउंड अमाउंट जो कि होता है प्रिंसिपल जमा में Compound Interest. ठीक है, तो हम क्या करेंगे, सिंपल फॉर्मूले में हमने करना है पुट, तो सिंपल Compound Interest का फॉर्मूला क्या है हमारे पास, पी वन प्लस में आर बटे में हंड्रेड इंटू में टाइम। तो कंपाउंड अमाउंट हमारे पास आ गई नाइन पी की, प्रिंसिपल कितना है पी वन प्लस में रेट कितना हमारे पास, रेट हमने फाइंड आउट करना है क्या, two years at the rate of compound, तो रेट हमने करना है फाइंड आउट, are बटे में सौ, टाइम दे रखा है टू ईयर्स का, तो देखो ये कट गया नाइन बटे में नौ बटे में एक और आर बटे में हंड्रेड की पावर टू। तो भाई हम नाइन में कैसे लिख सकते हैं, जो वन प्लस में आर बटे हंड्रेड की पावर वो हो जाएगी टू, तो नाइन में हम लिख सकते हैं तीन का स्क्वायर, इसका भी स्क्वायर है तो स्क्वायर तो स्क्वायर कट जाए, या तो बात होगी सिंपल। Are बटे में हंड्रेड वन यहाँ जाकर प्लस का वहाँ जाके क्या करेगा माइनस का, तो ये जा टू, तीन में तो गया दो, आर की वैल्यू क्या आ जाएगी टू इंटू में हंड्रेड जो कि बराबर आ जाएगी दो सौ परसेंट के।
ठीक है, तो दो सौ परसेंट हो गया इसका आंसर, बिल्कुल सिंपल है। प्रिंसिपल दे रखा है, क्या कह रहा है, वही हमारा दो साल में हो गया नाइन पी, तो यह आ गई हमारे पास कंपाउंड अमाउंट, ये आ गया हमारे पास प्रिंसिपल, वैल्यू पुट करिए सिंपल, are की वैल्यू हमने निकालनी है, टाइम दे रखा है, प्रिंसिपल पी है, कंपाउंड अमाउंट नाइन पी है, नौ को कैसे लिख सकते हैं, तीन का स्क्वायर, दो की पावर दो, दो की पावर बटी, आर की वैल्यू आ गई दो गुणा में सौ जो की बराबर आ जाएगी दो सौ परसेंट के। ठीक है भाई, तो ये थी आज की वीडियो। अगला पार्ट <clears throat> अगले कराऊंगा क्वेश्चन अगले पार्ट में। तो बढ़िया लगे तो शेयर और सब्सक्राइब जरूर कर दियो। जो भी आईसीएस के कोचिंग सेंटर पर एडमिशन ले रखे हैं, जितने भी नोट्स हैं मैंने सारे कंप्लीट होने वाले हैं, तो जो वही थारे साथ पढ़ रहे हैं थारे सेंटर में, तो उन तो बता देना। धन्यवाद। अगर कोई भी प्रॉब्लम हो तो कमेंट में बता देना।
राम राम भाई सभी को। तो आज करने जा रहे हैं Compound Interest का पार्ट दूसरा, बहुत इंपॉर्टेंट चैप्टर है। पार्ट पहला मैंने करा दिया और उसमें बेसिक कराया बिल्कुल। उसके बाद देख रहे हैं आज पार्ट दूसरा, आईसीएस के नोट्स हैं और प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है जो कि haryana police, S S C, C G L और सी पी ओ में आए हुए हैं। तो भाई क्वेश्चन देख लेते हैं चौदहवां, फोर्टीन क्वेश्चन में देखो क्या कह रहा है, at what rate of interest a sum of money will become eight times in three years at the rate of compound interest. क्या कह रहा है कि भाई किसी दर से कोई धन चक्रवृद्धि ब्याज की दर से तीन वर्ष में आठ गुना हो जाता है, आठ गुना हो जाता है, मतलब हमने मान लिया प्रिंसिपल हमारे पास पी था, वो बन गया आठ पी, टाइम कितना दे दिया, कितने वर्ष में बने हैं, थ्री इयर्स में। सिंपल मैंने बताया था कि भाई क्या होता है कंपाउंड अमाउंट, Compound Interest का फॉर्मूला बता रहे हैं, कंपाउंड अमाउंट बराबर होती है प्रिंसिपल वन प्लस में आर बटे में हंड्रेड इंटू में टाइम, जो कि ये कंपाउंड अमाउंट होती है, ये होती है प्रिंसिपल जमा में Compound Interest का सम होता है दोनों का। ठीक है, तो ये वाली क्या चीज़ है, इसमें देखो भाई प्रिंसिपल भी है और Compound Interest भी है, इंटरेस्ट भी है और प्रिंसिपल भी है, और ये खाली प्रिंसिपल। तो ये हमारे पास क्या होगा पी, इसकी वैल्यू क्या होगी हमारे पास सी ए कंपाउंड अमाउंट, ये हो गया हमारे पास टाइम। हम न्यू बताओ ये फॉर्मूले में इसने पुट कर देंगे वैल्यू ने, और हमने निकालना क्या है रेट, क्योंकि चौथी चीज़ निकालनी है जो पूछ नहीं रखी। तो सी ए की वैल्यू क्या है भाई आठ पी, प्रिंसिपल हमारे पास पी है, वन प्लस में आर बाई हंड्रेड, और टाइम कितना है तीन साल का। देखो पी तो पी गया, तो हम आठ ने कैसे लिख सकते हैं, दो की पावर तीन, ये ऐसे कैसे की पावर तीन, तो तीन तो तीन गया, आर बाई में हंड्रेड, एक में जा क्या करेगा माइनस, तो बन जाए एक, आर क्या हो जाएगा सौ परसेंट। ठीक है भाई, तो ये होता बिल्कुल बेसिक तरीके तो बता रहा हूँ मैं, कोई भी इसमें शॉर्ट ट्रिक या कुछ भी नहीं है। तो सिंपल सी बात थी, फॉर्मूले में पुट करना है हमारे पास, या कंपाउंड अमाउंट ये प्रिंसिपल है, रेट हम निकाल लेंगे आराम से, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। ठीक है, तो इसके बाद देखते हैं अगला क्वेश्चन। तो पंद्रहवें में क्या कह रहा है भाई, at what rate of interest a sum of money will become सताईस टाइम्स इन थ्री इयर्स। सताईस मतलब प्रिंसिपल था पी, वह कर दी हमने सताईस पी, टाइम दे रखा है थ्री इयर्स का, At the rate of interest क्या नियम। ये हो गया हमारे पास प्रिंसिपल, ये हो गया हमारे पास कंपाउंड अमाउंट और यह क्या हमारे पास टाइम। तो सिंपल क्या करेंगे हम फॉर्मूले में पुट कर देंगे भाई। कंपाउंड अमाउंट किसके है, कंपाउंड अमाउंट हो गया सताईस पी बराबर आ जाएगी प्रिंसिपल वन प्लस में आर बाई हंड्रेड इंटू में टाइम जो कि है तीन साल का हमारे पास, ठीक है। तो भाई जो सताईस पी है ना हमारे पास, तो ये पी तो ये पी गया, सत्ताईस ना हम क्या लिख सकते हैं, तीन की पावर तीन लिख सकते हैं कि नहीं लिख सकते, तीन की पावर तीन हो जाएगी सताईस, क्योंकि तीन तीन नौ नौ होती है सताईस, और वन प्लस में आर बाई हंड्रेड, वह पावर हमने वह सेम बनानी है और बन भी जाएगी अगर क्वेश्चन सोल्व होना हो तो। तीन तो तीन गया, आर बाई हंड्रेड कितना रह गया, तीन में तो एक और माइनस होगा जो ये वाला है, तो तीन में तो एक गया दो, तो आर की वैल्यू क्या आ जाएगी टू इंटू में हंड्रेड जो कि आ जाएगा दो सौ परसेंट के बराबर, ठीक है भाई। उसके बाद अगला क्वेश्चन है, at what rate of interest sum of money will become सोलह टाइम्स इन फोर ईयर। बिल्कुल सेम है, सोलह पी रखना है, पी वन प्लस are बटे में फोर, आर पी तो पी चला जाएगा, सोलह हम कैसे लिख सकते हैं, सोलह लिख सकते हैं हम भाई दो की पावर दो की पावर चार लिख सकते हैं हम सोलह में, तो दो की पावर चार वन प्लस में आर बटे हंड्रेड की पावर चार, इस हो गया, दो में तो एक गया एक, आर की वैल्यू क्या आ जाएगी हंड्रेड परसेंट, ठीक है। सिंपल अभी जो अगले पहले दो कराए ना उसके बेस पर ही सारा है। तो इसके बाद देखो अगले अगले क्वेश्चन में क्या कह रहा है भाई, at what rate of interest a sum of money will become thirty two times in five year at the rate of compound interest. Principal P था, वह कह रहा है बत्तीस गुना हो गया है, ये हमारे पास क्या बन गई कंपाउंड अमाउंट, ये हमारे पास क्या है प्रिंसिपल है, टाइम दे रखा फाइव ईयर्स का, फॉर्मूला हमने पता है कंपाउंड अमाउंट बराबर में प्रिंसिपल वन प्लस में आर बाई हंड्रेड और पावर आ जाएगी पाँच। तो देखो पी तो पी गया भाई, और दो की पावर पाँच होती है बत्तीस, तो यह वाली पावर इसकी पावर तो कट जाएगी, तो आर बटे में हंड्रेड किसके बराबर एक के, आर कितना आ जाएगा हंड्रेड परसेंट के बराबर, ठीक है भाई। उसके बाद eighteen the sum of money will come double in five years of compound interest, how much time it will become सोलह time at the rate of same at the rate of same rate of interest. उसके बाद अगला क्वेश्चन देखना भाई क्या करे, a sum of money will become sum of money will become double in five years, मतलब सौ मान लेते हैं हम, डबल इन फाइव ईयर्स मतलब सौ तो दो सौ हो गया कितने साल में, फाइव ईयर्स में। How much time it will become सोलह times at the same rate of interest.
देखो पाँच साल में दो सौ हो गया, फिर अगले पाँच साल में क्या हो जाएगा दो सौ का भी डबल जो कि हो जाए चार सौ, उसके अगले पाँच साल बाद कितना चार सौ का डबल आठ सौ, उसके पाँच साल बाद कितना हो जाए आठ दूनी सोलह सौ। कितने साल हो गए ये पाँच यहाँ पर, पाँच यहाँ पर और पाँच यहाँ पर, ये हो गए पाँच दस पंद्रह और बीस। तो बीस साल में क्या हो जाएगा, वो हो जाएगा सोलह गुना, क्योंकि यहाँ था सौ और यहाँ हो गया सोलह सौ, तो सोलह गुना तो हो गया भाई, यहाँ पर गुना में सोलह तो हो गया ना सोलह सौ। तो कितना टाइम लगेगा, पाँच दस पंद्रह और बीस साल, ठीक है। उसके बाद क्वेश्चन नंबर भाई उन्नीसवां, a sum of money will come thrice in five year, मतलब सौ था तीन सौ हो गया फाइव ईयर्स के अंदर। थ्राइस का मतलब तीन गुना होता है भाई, five years at the rate of compound interest, how much time it will become to become सताईस टाइम्स। तो देख अगले में क्या हो जाएगा नौ सौ, क्योंकि तीन तीन गुना बढ़ रहा है, सौ तीय तीन सौ, तीन सौ तीय नौ सौ, नौ सौ तीय सताईस सौ, जो कि कितने गुना हो गया इसका सत्ताईस गुना। कितने साल में देखो पाँच साल यहाँ तो पाँच साल यहाँ और पाँच साल यहाँ, तो पाँच दस और पंद्रह साल हो गए टोटल लगे इसने पंद्रह साल का टाइम, सत्ताईस गुना। उसके बाद क्वेश्चन नंबर अपने पास बीसवां, बीसवें में क्या कह रहा है, sum of money will become double in fifteen years, मतलब सौ था दो सौ बन गया पंद्रह साल में। How much time it will become eight times, अगले साल में दो गुना और हो जाएगा चार सौ, फिर हो जाएगा आठ सौ, पंद्रह यहाँ पर लग गए और पंद्रह फिर यहाँ पर लग गए, पंद्रह तीस और तो पंद्रह पैंतालीस, ठीक है भाई। उसके बाद क्वेश्चन देख लो इक्कीसवां, इक्कीस में क्या करा है, sum of money will become thrice in six years, मतलब सौ था, थ्राइस का मतलब तीन गुना, मतलब तीन सौ बन गया कितने साल में, छः साल में। How much how many time the sum will become eighteen, उसने कहा भाई अठारह साल में वो कितने गुना हो जाएगा, तो क्या करेंगे हम छः बारह एक वैल्यू आएगी और फिर छः तीन अठारह, तो तीन गुणा यहाँ है, तीन गुणा यहाँ हो जाएगा, हो जाएगा नौ सौ, फिर तीन गुणा यहाँ नौ तीन सत्ताईस सौ, तो कितना गुना हो गया भाई ये यहाँ तक लेकर यहाँ तक सत्ताईस गुना हो गया ना, तो सत्ताईस गुना आ जाए हमारे पास इसका आंसर, ठीक है। बिल्कुल सेम मेथड पे एक सारे के सारे क्वेश्चन ये बिल्कुल बेसिक तरीके थे भाई, ठीक है। तो उसके बाद देख लो बाईसवां question, a sum of money will become double in six year of compounded, how many times the sum will become in twenty four years. A sum of money become double in, मतलब सौ था दो सौ हो गया छः साल में, how many times the sum will become in twenty four years, तो यहाँ कितना हो जाए चार सौ, छः साल और बारह हो गए, फिर कितना हो जाएगा आठ सौ, छः तीन अठारह हो गए और छः चौके हो गया चौबीस, चौबीस साल हो गए पूरे, और आठ दूनी सोलह सौ, तो कितने गुना हो गया भाई यहाँ से यहाँ तक ये सोलह गुना हो गया इसका, ठीक है। तो सिंपल सी बात थी बेसिक।
उसके बाद अगला क्वेश्चन देख लो, बिल्कुल सेम होगा भाई वो भी। Compound interest of a sum of money is rupees चार सौ दस at the rate of five percent per annum in two year, find the simple interest. देखो भाई तेईस सौ क्वेश्चन थोड़ा अलग सा है, क्या कह रहा है इसमें, compound interest of a sum of money is चार सौ दस at the rate of five percent दो साल के लिए, ठीक है। तो हमने सिंपल इंटरेस्ट निकालना है भाई। देखो भाई तेईस क्वेश्चन कंपाउंड इंटरेस्ट का मैंने फॉर्मूला बताया था निकालने का। जैसे कंपाउंड इंटरेस्ट में ब्याज के ऊपर लगता है ब्याज, तो पाँच परसेंट लग रहा है दो साल के लिए, तो हम ब्याज नहीं निकालेंगे। मैंने बताया था फॉर्मूला क्या होता है इसका, ब्याज का plus minus A plus minus B plus minus A B बटे में सौ। तो पहले साल के लिए पाँच परसेंट, दूसरे साल के लिए पाँच परसेंट, तो दो बार ऐड हो रहा है। तो इसमें फॉर्मूला क्या लगेगा, फाइव प्लस फाइव प्लस में पाँच गुणा में पाँच बटे सौ, तो कितना आ जाएगा भाई, पाँच और पाँच दस, अरे हो जाएगा पॉइंट पच्चीस, तो ten point two five percent हो गया जो कंपाउंड इंटरेस्ट लगा है इस पर रेट दो साल का, ठीक है। और जो अपना सिंपल इंटरेस्ट पर लगेगा वो पहले साल के लिए पाँच परसेंट, दूसरे साल के लिए भी पाँच परसेंट, तो इस पर लगेगा सीधा दस परसेंट, ठीक है भाई। तो जो प्रिंसिपल का जो क्या है, प्रिंसिपल का जो टेन पॉइंट टू फाइव मतलब ब्याज लगा दस पॉइंट पच्चीस का, वो बराबर दे रहेगा चार सौ दस रुपये के बराबर, ठीक है। तो हमने दस परसेंट का निकाला, तो जो दस पॉइंट पच्चीस परसेंट है वो है चार सौ दस के बराबर, तो एक परसेंट किसके बराबर हो जाए भाई, चार सौ दस बटे में दस पॉइंट पच्चीस। और हमने सिंपल इंटरेस्ट निकालना जो कि हमारे पास दस परसेंट है, तो दस परसेंट किसके बराबर आ जाए, चार सौ दस बटे में टेन पॉइंट टू फाइव गुणा में दस परसेंट, जो कि बराबर आ जाए हमारे पास चार सौ के। क्योंकि भाई इसका देखो जीरो हटाएंगे दो ऊपर चली जाएगी, फिर पाँच दूनी दस और पचू पचू पच्चीस, फिर पाँच दूनी दस, फिर पाँच पर काटेंगे इसने बीस पे जाओगा यू, पाँच चौके बीस और पाँच एक पाँच, इकतालीस तो आ जाए दस, दो दूनी चार, चालीस आ जाता है, चालीस गुणा में दस जो कि बराबर आ जाए हमारे पास चार सौ के बराबर, ठीक है। तो ये तो था इसका एक तरीका। इसमें क्या करें हमने कंपाउंड इंटरेस्ट निकाला पाँच और पाँच परसेंट पहले दूसरे साल के लिए लगेगा, तो क्या हो जाता ten point two five percent, दस पॉइंट पच्चीस परसेंट प्रिंसिपल का वो बराबर दे रहेगा हमारे को चार सौ दस रुपये के ब्याज ब्याज दे रहेगा सिर्फ। तो एक परसेंट किसके बराबर है, चार सौ दस बटे दो सौ टेन पॉइंट टू फाइव, तो दस परसेंट निकालना हमने। दस परसेंट क्या है, सिंपल इंटरेस्ट, क्योंकि सिंपल इंटरेस्ट में हर साल ब्याज सेम रहता है, तो पहले साल का पाँच परसेंट तो दूसरे साल का भी पाँच परसेंट रहेगा, तो इसका सिंपल इंटरेस्ट हो गया दस परसेंट का, तो दस परसेंट निकालने क्या आएगा, चार सौ दस बटे में टेन पॉइंट टू फाइव गुणा में दस परसेंट जो कि बराबर आ जाए चार सौ के। इसका मैं दूसरा तरीका करा देता हूँ, बेसिक तरीके का एक और। देखो बेसिक तरीका क्या है भाई इसका, compound interest of a sum of money चार सौ दस at the rate of five percent in two year. Compound interest दे रखा है हमारे को, कंपाउंड अमाउंट नहीं दे रखी है, चार सौ दस रुपये रेट दे दिया है पाँच परसेंट का, टाइम दे दिया टू इयर्स का, ठीक है। तो देखना एक बार फॉर्मूला क्या आता है हमारे पास, कंपाउंड अमाउंट बराबर प्रिंसिपल प्लस में वन प्लस में आर बटे में सौ की पावर टी। कंपाउंड अमाउंट है नहीं हमारे पास, दे क्या रखा है कंपाउंड, और ये कंपाउंड अमाउंट ना हम कैसे लिख सकते हैं भाई, सी आई प्लस में पी, मैंने पहले ही बता रहा है Compound Interest जमा प्रिंसिपल होता है कंपाउंड अमाउंट की। अब हमारे पास सिर्फ यो है, तो सी आई हम किसके बराबर हो जाएगा, सी ए माइनस में P, C A minus P हो जाएगा, नहीं हो जाएगा, तो इस वैल्यू ने लिया। सी आई की जगह हम सी आई की वैल्यू रख देंगे, क्या हो जाएगा चार सौ दस। कंपाउंड अमाउंट का फॉर्मूला क्या है हमारे पास, यो इसने यहाँ रख दो, आर कितना पाँच परसेंट, फॉर्मूला में आर पुट कर दिया, और टी की वैल्यू क्या है टू इयर्स की, और माइनस में क्या कर देंगे हम पी, यह हमने पता नहीं है, ठीक है। तो ये हमारे पास बनेगी इसकी इक्वेशन, इसने सोल्व कर लियो, यहाँ तो प्रिंसिपल आ जाएगा हमारा। तो क्या आएगा चार सौ दस बराबर पी, देखो भाई कॉमन ले लो, पी यहाँ तो कॉमन आ जाएगा, तो ये बनेगा वन प्लस में पाँच बटे में सौ की पावर दो माइनस में एक, तो ये कॉमन लेने के बाद बन गया हमारे पास यो। सिंपल कुछ नहीं, आगे सोल्व करना बस। बीस पे जाएगा यो बन जाए इक्कीस बटे में बीस का स्क्वायर, तो क्या हो जाए इक्कीस बटे बीस गुणा में इक्कीस बटे बीस और माइनस में वन गुणा में पी है और चार सौ दस, इस अंदर वाले ने सोल्व करेंगे हम, ये बनेगा फोर फोर वन बटे में चार सौ माइनस में वन बराबर चार सौ दस। इसने घटाओगे तो भाई ये बन जाए प्रिंसिपल चार सौ इकतालीस में चार सौ गए इकतालीस बटे चार सौ, जो कि बराबर आ जाए हमारा चार सौ दस के। प्रिंसिपल की वैल्यू आ जाएगी चार सौ दस गुणा में चार सौ बटे में इकतालीस, ये चला जाए दस पे, तो प्रिंसिपल की वैल्यू आ जाएगी हमारे पास यहाँ से चार हज़ार रुपये। तो प्रिंसिपल आ गया चार हज़ार। इस पर हमने सिंपल इंटरेस्ट निकालना है। सिंपल इंटरेस्ट क्या होता है, प्रिंसिपल गुणा में रेट गुणा में टाइम बटे में हंड्रेड। तो प्रिंसिपल है चार हज़ार, रेट है पाँच परसेंट का, टाइम है दो साल का, बटे में कर देंगे सौ, तो पाँच दूनी दस, ये हो जाएगा दस पे दस तो एक जीरो कट गई, जो कि बराबर आ जाएगा चार सौ। तो ये था अपना प्रिंसिपल वाला बेसिक तरीका बिल्कुल। और इसका जो पहला कराया था मैंने थोड़ा शॉर्टकट तरीका है, ठीक है। तो भाई जो सा भी आपने बढ़िया लगा उसमें तो कर लियो, आंसर दोनों तो आना है, ठीक है। देखो भाई तेईस क्वेश्चन का मैं एक और तरीका बता देता हूँ, आपने कई यहाँ पर देखा भी होगा यूट्यूब चैनल पर। तो तेईस का एक तरीका देखो, जो भी हमारे पास रेट दे रखा है ना, क्या दे रखा है हमारे को पाँच परसेंट दे रखा है। पाँच परसेंट हम कैसे लिख सकते हैं, पाँच बटे सौ, इसमें काट लेंगे क्या आ जाएगा एक बटे बीस। और जो भाई नीचे वाली अमाउंट होती है ना, इसका हम ले लेते हैं बाहर, और ये भी जो भी आएगा ना, जैसे दो साल का टाइम है, अगर तीन साल का टाइम होता तो यहाँ तीन की पावर, इसकी पावर तीन आ जाती, एक दो साल का टाइम होता तो इसकी पावर आ जाएगी दो, अगर एक साल का टाइम होता है एक पावर आ जाती। तो बीस का स्क्वायर हो जाए चार सौ। यो हमने मान के चलना है प्रिंसिपल। तो यह बात समझने की इतनी क्या है, रेट दे रखा है जो भी उसको परसेंटेज हटा के बटे में सौ, एक बटे बीस जो भी नीचे वाली अमाउंट है उसका हम टाइम के मुताबिक स्क्वायर या क्यूब या पावर एक कर सकते हैं। अगर एक साल की दे रखा तो एक पावर ला देंगे, अगर दो साल का टाइम है तो दो की दो पावर ला देंगे, अगर क्यूब दे रखा तो तीन तीन क्यूब इसका क्यूब कर देंगे। तो इसमें दे रखा दो साल का टाइम तो बीस का स्क्वायर कर दिया चार सौ, तो ये आ गया हमारे पास यहाँ से प्रिंसिपल। ठीक है, तो प्रिंसिपल पर लगेगा ब्याज पहले साल का कितना, एक बटे बीस काटा था हमने यो, क्योंकि पाँच परसेंट होता है एक बटे बीस, तो चार सौ का एक बटे बीस हो जाएगा भाई बीस रुपये। दूसरे साल भी लगेगा चार सौ पे एक बटे बीस जो कि बराबर हो जाए बीस रुपये। उसके बाद ये पहले वाला जो साल है इसके ऊपर भी ब्याज लगेगा क्योंकि Compound Interest है, एक बटे बीस हो जाए एक रुपये। तो ये हो गया भाई हमारे पास टोटल Compound Interest. ठीक है, और ये जो ऊपर ऊपर वाली अमाउंट है ना, यह होगी हमारे पास ऊपर वाली सिंपल इंटरेस्ट। ठीक है, तो चार सौ दस मारते क्या दे रहेगा Compound Interest. और मैंने Compound Interest अर्थ बताया है कि भाई अरे एक और बात कि सिंपल इंटरेस्ट जो पहले साल होगा वो ही दूसरे साल होगा, लेकिन जो Compound Interest होगा वो चेंज होता रहता है। जैसे पहले साल था बीस रुपये भी होगा, दूसरे साल इक्कीस रुपये, क्योंकि चार सौ पे एक बटे बीस तो लगे लगे है, लेकिन उसका जो ब्याज था बीस रुपये उस पर भी एक बटा बीस लगा जो कि बन गया एक रुपया। तो Compound Interest कितना टोटल हमारे पास बीस और बीस चालीस और एक इकतालीस, तो जो इकतालीस जो यूनिट दे रखी है वह बराबर हमारे पास चार सौ दस रुपये के, तो एक यूनिट किसके बराबर आ गई दस के। तो हमने सिंपल इंटरेस्ट निकालना, सिंपल इंटरेस्ट इतना मैंने बताया है कितना है चालीस चालीस यूनिट, और एक यूनिट बराबर है दस, तो चालीस यूनिट किसके बराबर हो जाएगी चालीस गुणा में दस जो कि बराबर आ जाएगा हमारा चार सौ रुपये के। ठीक है, बहुत आसान तरीका भाई, अगर इसने आप अपने क्वेश्चन सोल्व करने में लाते हो तो बहुत ज़्यादा क्वेश्चन सवाल इस तरह सोल्व होंगे। अगर ये मैं मेथड आगे मैंने कराना भी है, क्योंकि आगे जो चक्रवृद्धि ब्याज और सिंपल इंटरेस्ट के डिफरेंस है, मतलब उनका अंतर है, वह वाले सवाल सारे के सारे इन तय होने वाले हैं। तो बढ़िया है, अभी तो इसने समझ लो। ऊपर वाला होता है सिंपल इंटरेस्ट और ये हो जाता है हमारे पास Compound Interest इसका। ठीक है, आगे एक और क्वेश्चन में यूज़ करेंगे तो उसमें बिल्कुल बढ़िया डाल समझ में आ जाएगा। उसके बाद देख लो पच्चीसवां क्वेश्चन मैं उसी तरीके से कराऊंगा जिस तरह पहले कराया था मैंने भी।
किसी धन का चार परसेंट वार्षिक ब्याज, चार परसेंट दे दिया इसका रेट, दो वर्ष में चक्रवृद्धि ब्याज पाँच सौ दस प्राप्त होता है। टाइम दे दिया दो साल का और चक्रवृद्धि ब्याज जो कि Compound Interest वो दे दिया पाँच सौ दस रुपये। तो साधारण ब्याज हमने ज्ञात करना। तो देखो मैंने कुछ नहीं बताया, मैंने तरह बताया कि रेट को लेकर चलना है, तुम रेट ना पकड़ लेना बस एक बार। तो देखो इसने काट दो, चार परसेंट दे सकते हैं हम, चार बटे सौ, तो कितना आ जाएगा एक बटे पच्चीस। एक टाइम ना पकड़ लो, टाइम कितना दो साल का, तो पच्चीस का स्क्वायर कर दो दो सौ पच्चीस का स्क्वायर छः सौ पच्चीस। तो ये आ गया हमारे पास प्रिंसिपल, इसके ऊपर मिला गया हमारा जो भी इंटरेस्ट लगना है। तो यहाँ लिख लो छः सौ पच्चीस, ठीक है। तो पहले साल का कितना लगेगा एक बटे पच्चीस, जो कि बराबर हो जाए पच्चीस रुपये के। दूसरे साल भी लगेगा एक बटे पच्चीस, जो कि बराबर हो जाए पच्चीस। फिर जो पहले साल का है भाई वो भी उस पर भी एक बटे पच्चीस लगेगा, तो कितना हो जाए एक रुपया। तो देखो मेरे तो नहीं बताओ भी टोटल Compound Interest कितना हो गया, पच्चीस और पच्चीस पचास और एक इक्यावन रुपये, इक्यावन रुपये हो गया Compound Interest हमारे पास, इक्यावन रुपये नहीं इक्यावन यूनिट भाई सॉरी, और पच्चीस और पच्चीस तो पचास हो गया सिंपल इंटरेस्ट, ठीक है। तो ये एक का फर्क है ना भाई, ये एक का फर्क क्यों है, क्योंकि हमारा ब्याज के ऊपर भी ब्याज लग गया है। अगर हम सिंपल इंटरेस्ट की बात लेते तो ब्याज के ऊपर ब्याज नहीं लगता। उसके बाद देखो क्या दे दिया, interest sum of money is पाँच सौ दस, जो कि Compound Interest दे रखा है। तो जो Compound Interest हमारे पास इक्यावन यूनिट है वो किसके बराबर दे रखा है पाँच सौ दस रुपये के। तो एक यूनिट किसके बराबर आ जाएगा भाई दस रुपये के, सिंपल सी बात है। तो हमने सिंपल इंटरेस्ट निकालना, कितनी यूनिट है पचास यूनिट है, अरे एक यूनिट है दस के बराबर, तो पचास यूनिट किसके बराबर हो जाएंगे पाँच सौ रुपये के बराबर। तो पाँच सौ रुपये आ गया हमारा इसका आंसर, ठीक है। आया थोड़ा वो समझ में, अगले क्वेश्चन में करेंगे और बढ़िया क्लियर हो जाएगा। आगे क्या कह रहा है, simple interest of a sum of money is rupees sixteen two year and compound interest of a same money is sixty six साठ पॉइंट साठ at the same rate of interest and same time, so find the rate of. उसके बाद देख लो भाई पच्चीसवां क्वेश्चन। पच्चीसवें क्वेश्चन में क्या कह रहा है, simple interest on a sum of money, थोड़ा समझ देखना है इसका क्वेश्चन को। Simple interest on a sum of money is rupees sixteen two years, दो साल में है साठ रुपये, and compound interest on the same money is साठ पॉइंट साठ at the same rate and same time, so find the rate of interest, ठीक है भाई। तो देखो मैंने क्या बताया था भाई, सिंपल इंटरेस्ट हर साल रहता है सेम, तो दो साल का साठ है भाई, तो हर साल कितना मिला तीस तीस रुपये मिला, ये बात समझ गए। दो साल का साठ रुपये ब्याज मिला हमने टोटल, तो पहले साल का तीस रुपये, दूसरे साल का तीस रुपये, ठीक है। तो हम कैसे लिख सकते हैं, जैसे प्रिंसिपल हमने यहाँ मान लिया, तो पहले साल का हमने मान लिया तीस रुपये था, दूसरे साल का मान लिया तीस रुपये था। और कंपाउंड इंटरेस्ट क्या दे रखा भाई, पॉइंट साठ एक्स्ट्रा है, मतलब क्या है ब्याज के ऊपर मिला है ब्याज, जो मैंने टेबल बनाई थी, मतलब पॉइंट साठ मिला है ब्याज के ऊपर ब्याज, समझे बात या। और यह वाली अमाउंट आती कैसे थी भाई, इसका जो भी कुछ करते थे हम वो एक बटे साठ, तो हमने यह इंटरेस्ट रेट निकालना हमने यहाँ से इसका। तो क्या है भाई तीन सौ तीस रुपये में कुछ रेट ऑफ इंटरेस्ट लगा जब ये तो पॉइंट साठ बने हैं, क्योंकि पहले साल का था तीस रुपये, दूसरे साल का भी तीस रुपये है, लेकिन जो हमारा कंपाउंड इंटरेस्ट था उसमें पॉइंट साठ की बढ़ोतरी है, क्योंकि ब्याज के ऊपर उसने मिला है, पहले साल के ब्याज के ऊपर मिला है ब्याज। तो तीस रुपये के ऊपर हमने कितना रेट ऑफ इंटरेस्ट लगाए कि हमारा पॉइंट साठ आ जाए, तो तीस के ऊपर हम आर परसेंट कितना लगाएं कि हमारा कितना आ जाए पॉइंट साठ। तो आर की वैल्यू हम निकाल सकते हैं, आते हैं पॉइंट हटा दो कितना आ जाए सौ, तो देखो यहाँ आते ही हो गया, ठीक है। इसने वहाँ ऊपर ले आओगे तो कट जाए, एक के बाद नीचे तो नीचे काट दो, तो आर की वैल्यू क्या आ जाएगी साठ बटे में तीस, जो कि बराबर हो जाए हमारा दो परसेंट के। सिंपल था बिल्कुल, सवाल समझाने की देर है बस। इसमें क्या है प्रिंसिपल हमने मान लिया पी, कोई भी आ इसने मानो चाहे मानो। पहले साल का ब्याज देखो सिंपल इंटरेस्ट है, हर साल ब्याज रहता है सेम, तो पहले साल का भी तीस रुपये, दूसरे साल का भी तीस रुपये, और कंपाउंड इंटरेस्ट पे कह रहा है साठ पॉइंट साठ, वो सेम है, सेम रेट है, सेम प्रिंसिपल है। तो क्या है उसमें ब्याज के ऊपर मिला हमने ब्याज, तो तीस रुपये के ऊपर कितना ब्याज मिला हमने कि भाई पॉइंट साठ बन गया, तो तीस तीस का ला लिया आर परसेंट बराबर है पॉइंट साठ, पॉइंट का टाइम ने लगा दिया सौ, तो सौ तो सौ गया, आर की वैल्यू आ गई साठ बटे तीस, जो कि बराबर आ जाए दो परसेंट के, ठीक है। उसके बाद देखो अगला क्वेश्चन है भाई बिल्कुल बढ़िया, simple interest of a sum of money is rupees one point एक सौ साठ रुपये at the rate of five percent in two years, find the difference between S I and C I. देखो मैंने बताया था तरीका वही अपना वही चलेगा ही। क्या दे दिया, रेट ऑफ इंटरेस्ट दे दिया है पाँच परसेंट का। राम राम भाई सभी को। तो आज कंपाउंड इंटरेस्ट का पार्ट तीसरा करने करा रहा हूँ मैं। तो इसमें पार्ट में क्या भाई, जो सिंपल पीछे पार्ट कराए थे उनके बेस पे है सारा, अगर नहीं देखे तो पिछले पार्ट एक बार पेड़ पिछले वाले ज़रूर देख लेना, ठीक है। उसके बाद करने जा रहे स्टार्ट अट्ठाईसवां क्वेश्चन। अट्ठाईसवें क्वेश्चन में देखो क्या कह रहा है, सारे क्वेश्चन पिछले साल के पेपर हम आए हुए हैं, तो भाई ध्यान से करना। तो मैंने एक तरीका बताया था पिछले क्वेश्चन में जो करने का, वही तरीका मैं आगे लेके चलूँगा। क्या कह रहा है, difference between simple interest and compound interest rupees चार, साधारण ब्याज और चक्रवृद्धि ब्याज के ब्याज का अंतर चार रुपये है। At the rate of eight percent per annum, दो साल का टाइम दे दिया है। Of a sum of money, find the sum of money. Sum of money मतलब प्रिंसिपल निकालना हमने। देखो हमने बेन लेकर चलना है, रेट आठ परसेंट है, मतलब परसेंट का बटे कर दिया सौ, तो इसने काट दो, फोर टू जा एट, फोर टू जा एट और दो बार फोर फाइव जा ट्वेंटी, तो जो नीचे पच्चीस आया ना भाई, इसने टाइम जैसे दो साल का तो टाइम इसके यहाँ पावर में आ जाएगा, तो पच्चीस का स्क्वायर हो गया छः सौ पच्चीस। ये मैंने पिछली वीडियो में बता रखा है सारा का सारा कैसे काम करता है ये, तो जिन्हें नहीं देखे एक बार पिछली वीडियो जरूर देख लेना, उनमें मैंने ये कन्फर्म बढ़िया रल करा रखा है। तो छः सौ पच्चीस लेकर चलना हमने प्रिंसिपल, ठीक है। तो छः सौ पच्चीस पे पहले साल का जो रेट लगा वो कितना होगा भाई, दो बटे पच्चीस, क्योंकि हमने रेट लगाया है दो बटे पच्चीस। ये तो हमने प्रिंसिपल निकालने के लिए क्या करा, जो पच्चीस जो नीचे वाली अमाउंट होती है ना, टाइम के हिसाब से एक लगा देते हैं। जैसे इसकी पावर एक, अगर एक साल का टाइम है तो दो दो साल का टाइम तो दो की पावर लगा देंगे, अगर तीन साल का टाइम है तो तीन पावर लगा देंगे इसके। तो दो पावर है तो पच्चीस का स्क्वायर हो जाए छः सौ पच्चीस इसका प्रिंसिपल। तो छः सौ पच्चीस का दो बटे पच्चीस करेंगे, देखो पच्चीस पे पच्चीस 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 दूनी पचास, तो पहले साल का आ गया पचास इंटरेस्ट, ठीक है। दूसरे साल का क्या आएगा, इसका भी दो बटे पच्चीस, ये भी आ जाए पचास। फिर पहले साल के ब्याज पे ब्याज लगेगा कितना लगेगा, दो बटे पच्चीस के साथ पच्चीस दूनी पचास और दो दूनी चार, मतलब चार रुपये लगेगा। फिर मैंने ये वाली टेबल जो है ये पढ़नी बताई थी, कैसे पढ़ते हैं कि भाई हमारा जो सिंपल इंटरेस्ट होता है ना होता है पहले दूसरे साल का बिल्कुल सेम। तो सिंपल इंटरेस्ट दोनों साल का कितना हो गया सौ रुपये, और कंपाउंड इंटरेस्ट कितना हो गया भाई एक सौ चार रुपये, और फर्क कितना हो गया जो ये वाला चार है, डिफरेंस कितना आ गया इनका चार रुपये। तो जो जो दे रखे हैं देखो सारी बात आ गई यहाँ हमारी, तो जो भी दे रखे है वो पूछ लेंगे हम। तो difference between simple interest and compound interest rupees चार, और यहाँ भी चार है तो हमने कुछ भी बदलने की जरूरत नहीं है, तो चार रुपये का फर्क है। इसने find the sum of money मतलब प्रिंसिपल निकालना, प्रिंसिपल हमने क्या माना था छः सौ पच्चीस रुपये माना था। पिछले क्वेश्चन में अलग था क्योंकि अगर यहाँ जैसे चार दे रखा है चार यूनिट मान के चलने, अगर ये दे रखा है डिफरेंस आठ रुपये के बराबर, अगर यहाँ आठ रुपये होता ना भाई difference between simple interest and compound आठ रुपये होता तो हम इसको आठ रुपये के बराबर, तो एक यूनिट किसके बराबर होती दो रुपये के बराबर। तो प्रिंसिपल क्या बना था छः सौ पच्चीस गुणा में दो, क्योंकि छः सौ पच्चीस यूनिट है, ये चार है चार रुपये, ये तो एक यूनिट बराबर एक रुपये की आ गई, तो छः सौ पच्चीस यूनिट बराबर है छः सौ पच्चीस रुपये के बराबर, ठीक है। तो ये था क्वेश्चन अट्ठाईसवां। उसके बाद है भाई उनतीसवां क्वेश्चन। उनतीसवें क्वेश्चन में क्या कह रहा है, difference between simple interest and compound interest rupees two at the rate of four percent per annum in two year of the sum of money. देखो रेट कितना दे दिया चार परसेंट का, चार बटे सौ कर लेंगे हम, पच्चीस पे जाएगा, टाइम कितना दो साल का, तो पच्चीस का स्क्वायर कर देंगे, आज हमारे पास प्रिंसिपल जो कि आ जाए छः सौ पच्चीस। छः सौ पच्चीस पे कितना लगाना एक बटे पच्चीस, तो पहले साल का रेट आ गया पच्चीस, दूसरे साल का भी एक बटे पच्चीस, तो कितना आ जाए पच्चीस। पहले साल पे भी फिर एक बटे पच्चीस लगा क्योंकि ब्याज के ऊपर ब्याज लगता है कंपाउंड इंटरेस्ट में, तो ये आ गया एक रुपया, ठीक है। तो सिंपल इंटरेस्ट हमारे यहाँ से कितना आ गया बता सकते हो पचास रुपये, और कंपाउंड इंटरेस्ट कितना आ गया पच्चीस और पच्चीस पचास और एक इक्यावन रुपये, डिफरेंस कितना आ गया एक रुपये का।
और दे कितना रखा difference between simple interest compound interest is rupees two, तो एक यूनिट जो है हमारी ऊपर आई है यह आप किसके बराबर आ गई, दो रुपये के बराबर। तो find the sum of money, sum of money मतलब छः सौ पच्चीस है, तो एक यूनिट बराबर दो रुपये, तो छः सौ पच्चीस यूनिट किसके बराबर हो जाएगी, गुणा में दो, इसका डबल करो कितना आ जाएगा बारह सौ पचास, सिंपल सी बात है, ठीक है भाई। एक यूनिट बराबर है दो रुपये के, तो छः सौ पच्चीस यूनिट किसके बराबर आ जाएगी, गुणा में दो कर देंगे सिंपल, ठीक है। देखो भाई उसके बाद अगला भी क्वेश्चन बिल्कुल सेम है, रेट है दो परसेंट का, कितना आ जाए एक बटे पचास, टू इयर्स का टाइम है तो पचास का कर देंगे हम स्क्वायर, कितना आ जाएगा पच्चीस सौ, पच्चीस हो गया प्रिंसिपल, और सिंपल इंटर कंपाउंड के बीच का फर्क दे रखा है तो एक इसका कर देंगे एक बटे पचास, कितना आ जाएगा <clears throat> क्योंकि दो परसेंट है, देखो दो परसेंट दो बटे सौ हो गया तो एक बटे पचास आ गया, दो साल का टाइम है तो पचास का स्क्वायर कर दिया, कितना आ जाएगा पच्चीस सौ, पहले साल का कितना लगाएगा पच्चीस सौ का एक बटे पचास, तो कितना आ जाएगा पचास रुपये, दूसरे साल का एक बटे पचास कितना आ जाएगा पचास रुपये, क्योंकि एक बटे पचास, फिर पहले साल पर फिर एक बटा पचास लगेगा, कितना आ जाएगा एक रुपये। तो difference between simple interest and compound interest एक रुपया, और वैसे भी हम निकालेंगे तो आएगा, देखो क्योंकि सिंपल इंटरेस्ट कितना आ गया हमारे पास सौ, और कंपाउंड इंटरेस्ट कितना आएगा हमारे पास एक सौ एक, डिफरेंस कितना एक रुपये का, तो एक यूनिट बराबर एक रुपये के, तो प्रिंसिपल कितना हो जाएगा हमारी सम ऑफ मनी मतलब प्रिंसिपल, तो उस प्रिंसिपल हो जाएगा हमारे पास पच्चीस सौ रुपये के बराबर, ठीक है। तीसरे क्वेश्चन में देखो भाई क्या कह रहा है कि compound interest and simple interest of a sum of money is rupees पचास पॉइंट पचास एंड रुपीज़ पचास रुपये, मतलब सिंपल इंटरेस्ट तो है पचास रुपये और कंपाउंड इंटरेस्ट है पचास पॉइंट पचास रुपये, ठीक है। In two year find the compound find the amount and rate of the interest, amount बतानी हमने रेट ऑफ इंटरेस्ट। देखो सिंपल इंटरेस्ट में बताया था पहले साल का और दूसरे साल का रहता है सेम, तो मान लिया जो पहले साल का सिंपल इंटरेस्ट है वो हमारे पास पच्चीस रुपये, दूसरे साल का सिंपल इंटरेस्ट है पच्चीस रुपये, समझ गए बात को। उसके बाद क्या पच्चीस और पच्चीस पचास, और कंपाउंड इंटरेस्ट है पॉइंट पचास एक्स्ट्रा, मतलब इस पच जो पहले साल का उसका ब्याज था उस पर कोई ब्याज लगा उस पर फालतू जब तो इसको पॉइंट पचास फालतू मिले हैं। मतलब क्या कहना भाई, मैंने जैसे पहले वो डायग्राम बनाए थे प्रिंसिपल उस पर पहले साल का रेट लगा, फिर दूसरे साल का रेट, फिर क्या था पहले साल का जो ब्याज था उसके ऊपर फिर ब्याज लगता था, तो आना था पॉइंट पचास रुपये, ठीक है। तो इस पर हमने कितना रेट परसेंट दिया कि हमारे को यो मिल गया, तो कैसे निकालेंगे हम पच्चीस का आर परसेंट मतलब आर बटे सौ बराबर पॉइंट पचास की, पॉइंट हटा देंगे तो आ जाए बटे में सौ, तो पच्चीस चौके सौ, आर किसके बराबर आ जाएगा, वन बाई टू हो जाएगा। तो वन बाई टू इंटू में फोर, ये फोर वहाँ जा मल्टीप्लाई करेगा, आर की वैल्यू क्या आएगी भाई, दो परसेंट। समझे क्या करें हमने, पहले साल का इंटरेस्ट, सिंपल इंटरेस्ट देखो हर साल सेम रहेगा, तो पहले साल का पच्चीस है तो दूसरे साल का पच्चीस, और जो कंपाउंड इंटरेस्ट हो गया आता है पहले साल के ब्याज के ऊपर ब्याज, और कंपाउंड इंटरेस्ट और सिंपल इंटरेस्ट पहले साल का सेम रहता है, यह बात समझने की है आपकी। तो पच्चीस पे कितना ब्याज लगाया हमने कि पॉइंट पचास बन गया, ब्याज के ऊपर ब्याज है पॉइंट पचास, तो क्या आएगा पच्चीस गुणा में आर बटे सौ बराबर पॉइंट पचास बटे सौ, एक बटे दो आ गया। आर की वैल्यू क्या आ जाएगी वन बाई टू, पच्चीस चौके सौ, वन बाई टू इंटू में फोर, जो क्या आ जाएगा दो परसेंट। ठीक है, तो हम आ रहे हैं यहाँ आ गया रेट आ गया दो परसेंट के बराबर। अब हमने क्या निकालना है, फाइंड the amount, मतलब हमने प्रिंसिपल निकालना भाई। तो सिंपल इंटरेस्ट का फॉर्मूला पता है सारे ने, ठीक है। तो सिंपल इंटरेस्ट का हमने फॉर्मूला, सिंपल इंटरेस्ट किसके बराबर है, पचास रुपये के प्रिंसिपल हमने पता नहीं, रेट हमने पता लगा दो परसेंट का, टाइम दे रखा दो साल का, बटे में कर देंगे भाई सौ। तो ये चला पच्चीस पे और पच्चीस ने पाँच तक कर दे एक सौ पच्चीस आ जाए, बारह सौ पचास है दो परसेंट, क्योंकि चार जाएगा पच्चीस पर पच्चीस पंजे एक सौ पच्चीस और एक जीरो आ जाएगी इसके नाम की। ठीक है, तो अगला क्वेश्चन देख लो इसके बाद बत्तीसवां, compound interest and simple interest on sum of money is चालीस पॉइंट अस्सी एंड चालीस in two year, find the amount. देखो पहले साल का सिंपल इंटरेस्ट कितना है चालीस, तो मतलब टोटल सिंपल इंटरेस्ट दे रहेगा चालीस और कंपाउंड इंटरेस्ट दे रहेगा चालीस पॉइंट अस्सी। तो पहले साल का सिंपल इंटरेस्ट बीस, दूसरे साल का सिंपल इंटरेस्ट बीस, और जो ये फ़र्क है ये ब्याज के ऊपर ब्याज लग गया मतलब पॉइंट अस्सी। तो बीस के ऊपर हम कितना आर परसेंट दे, बीस के ऊपर हम कितना आर परसेंट दे कि हमारे पास क्या बने, पॉइंट अस्सी पॉइंट का लगा देंगे बटे में सौ, क्योंकि पॉइंट हटाओगे तो दो जीरो आ जाएंगी। ठीक है, ये इस तक है। आर की वैल्यू क्या आ जाएगी चार परसेंट, काट के देख लेना इसको। तो आर की वैल्यू आएगी चार परसेंट। सिंपल इंटरेस्ट के फॉर्मूले में हम पुट कर देंगे, प्रिंसिपल और निकालना मैं प्रिंसिपल गुणा में रेट गुणा में टाइम बटे में सौ। सिंपल इंटरेस्ट कितना हमारे पास चालीस रुपये, प्रिंसिपल का हमें पता नहीं, चार परसेंट का रेट है, टाइम कितना है दो साल का, बटे में कर देंगे सौ, ये हो जाएगा पच्चीस पे। पी कितना आ जाएगा चालीस गुणा में पच्चीस बटे में दो, जो कि बराबर आ जाए पाँच सौ रुपये और चार परसेंट रेट। तो ये बात समझने की भाई, सिंपल सी बात है, प्रिंसिपल कंपाउंड इंटरेस्ट और सिंपल इंटरेस्ट पहले साल का सेम रहता है, और फिर जो ये पॉइंट अस्सी का फर्क आया ये ब्याज के ऊपर ब्याज लग गया, मतलब बीस रुपये का ब्याज था, इसके ऊपर कितना रेट हमने लगाया कि पॉइंट अस्सी रुपये हमारा ब्याज बन गया। तो ये क्वेश्चन था इसका। ठीक, उसके बाद जो अगला क्वेश्चन है वो बिल्कुल सेम है, तैंतीस सौ दो सौ है और दो सौ दस है, दो ईयर है, find the amount and the rate of interest, compound interest and simple interest. Compound interest दे दिया दो सौ दस रुपये और सिंपल इंटरेस्ट दे दिया है दो सौ रुपये। तो सिंपल इंटरेस्ट पहले साल और दूसरे साल दो साल का टाइम दे रखा है, देखो आप सेम रहेगा। तो पहले साल का सौ रुपये, दूसरे साल का भी सौ रुपये, और जो दस रुपया फ़र्क आया देखो, क्योंकि दो सौ दो सौ दस रुपया फ़र्क है इनमें, तो जो दस रुपया फ़र्क आया इस पर हमने कितना रेट दिया कि हमारे को ब्याज के ऊपर ब्याज जो मिला वो दस रुपये है। तो सौ का आर परसेंट बराबर दस, तो इस तरह हो गया, तो आर की वैल्यू क्या आ जाएगी टेन परसेंट, सिंपल सी बात है, ठीक है। आर की वैल्यू आ जाएगी यहाँ तो दस परसेंट, प्रिंसिपल सिंपल इंटरेस्ट वाले फॉर्मूले तो तुमने निकाल लेना इसका प्रिंसिपल। अगला देखो बिल्कुल भाई सेम है, सौ है सिंपल इंटरेस्ट दो साल का, मतलब पहले साल का पचास, दूसरे साल का पचास, और दो फर्क आया ये है पाँच रुपये का, इस पर कितना रेट देगी हमने, पाँच रुपये मिल जाए सिंपल इंटरेस्ट, तो ये हो गया दो पे जाएगा पाँच दूनी, तो आर की वैल्यू हो जाएगी। तो भाई रेट आ गया यहाँ से दस परसेंट, रेट दस परसेंट आ गया तो हम सिंपल इंटरेस्ट प्रिंसिपल निकाल सकते हैं। तो प्रिंसिपल आ जाता पाँच सौ रुपये, करके देख लेना, ठीक है। तो अगला क्वेश्चन देख लो, अगला क्वेश्चन बिल्कुल सेम था, बारह पॉइंट पचास दे रखा, difference between simple interest and compound, वो एक पुराना वाला तरीका, पाँच परसेंट रेट दे रखा है, दो साल का टाइम है, तो पाँच परसेंट रेट है तो पाँच बटे सौ हो जाएगा, कितना आ जाएगा एक बटे बीस, दो साल का टाइम है तो इसका कर देंगे स्क्वायर, जो कि हो जाएगा चार सौ के बराबर, ये हो जाए हमारे पास प्रिंसिपल। तो पहले साल के कितना हो जाएगा एक बटे बीस इसका बीस रुपये, और दूसरे साल का ब्याज होगा बीस रुपये, ठीक है। और जो पहले साल का ब्याज है उसके ऊपर फिर ब्याज लगा एक बटे बीस, तो हो जाएगा एक रुपये, ठीक है। तो क्या दिया उसने, difference between simple interest and compound interest बारह पॉइंट पचास, जो डिफरेंस बिटवीन मतलब डिफरेंस है ना हमारा एक रुपये का, वो एक यूनिट किसके बराबर है बारह पॉइंट पचास के रुपये के। तो हमने क्या नहीं है find the sum of money, मतलब हमने चार सौ का निकालना है, तो बारह पॉइंट एक यूनिट बराबर है बारह पॉइंट पचास रुपये के, तो चार सौ यूनिट किसके बराबर है जाएगा गुणा में बारह पॉइंट पचास, ठीक है। तो क्या करेंगे हम एक सौ पच्चीस ना कर देंगे चार तय मल्टीप्लाई, पाँच चौक बीस जीरो दो, चार दूनी आठ और दो दस एक, चार एकम चार एक पाँच, तो दो जीरो तो आ गई इसके नाम की, एक जीरो आ गई इसके एक सौ पच्चीस के बाद, और दो पॉइंट ये पॉइंट हटाने के लिए दो पॉइंट आगे आगे रख देंगे जीरो, तो ये कितना आ जाएगा पाँच हज़ार आ जाए हमारे पास इसका प्रिंसिपल, ठीक है। उसके बाद देखो अगले क्वेश्चन में क्या करा, find the ratio of simple interest and compound interest at the rate of पाँच percent per annum in two year. Rate दे दिया पाँच परसेंट का, पाँच परसेंट लिख सकते हैं पाँच बटे सौ, एक बटे बीस, प्रिंसिपल क्या आ जाए इसका स्क्वायर जो कि हो जाए चार सौ के बराबर। प्रिंसिपल आ गया चार सौ, तो पहले साल का इंटरेस्ट कितना एक बटे बीस जो गया जाए बीस रुपये पहले साल का, दूसरे साल का इंटरेस्ट कितना आ जाएगा एक बटे बीस जो कि हो गया बीस रुपये, फिर पहले साल पर फिर लगा ब्याज जो कि आ जाएगा एक रुपया। तो क्या पूछ रहे हैं ना सिंपल इंटरेस्ट और कंपाउंड इंटरेस्ट का रेशियो, तो मैंने बता रहा सिंपल इंटरेस्ट यहाँ कितना आ जाए बीस और बीस चालीस रुपये, और कंपाउंड इंटरेस्ट कितना आ जाए हमारे पास यहाँ तक बीस और बीस चालीस और एक इकतालीस रुपये।
तो कंपाउंड इंटरेस्ट रेशियो बटे में सिंपल इंटरेस्ट किसके बराबर आ जाए, इकतालीस बटे में चालीस। सिंपल सी बात थी भाई, ठीक। मैंने बताया था भाई तरीका ये सारा हमें यूज़ होएगा थारा, ठीक है। उसके बाद देख लो अगले क्वेश्चन। अगले में कह रहा है भाई find the ratio of simple interest and compound interest at the rate of चौदह सही दो बटे सात का परसेंट। तो हमने पहला दिया चौदह सही दो बटे सात परसेंट तोड़नी पड़ेगी, तो कितना हो जाएगा चौदह गुणा में सात, सात चौक अट्ठाईस, सात एक सात और दो नौ, ये हो जाएगा अठानवे और दो जमा होगा सौ बटे सात परसेंट, ठीक है। इसमें हम कैसे लिख सकते हैं, सौ बटे सात परसेंट, परसेंट मतलब परसेंट ना हटाओगे बटे सौ, तो कितना आ जाएगा वन बाई सेवन। सिंपल सी बात है। दो साल का टाइम है तो सात का स्क्वायर प्रिंसिपल बन जाएगा उनचास में हमारा, ये बन गया प्रिंसिपल। तो पहले साल का कितना आ जाएगा एक बटे सात, जो कि पहले साल का आ गया ब्याज सात रुपये, दूसरे साल का ब्याज आ गया सात रुपये, पहले साल वाले ब्याज फिर दोबारा ब्याज लगा जो कि आ जाए एक रुपये का। तो ratio compound interest and simple interest, देखो सिंपल इंटरेस्ट कितना आ गया भाई यार सात और सात चौदह रुपये, और कंपाउंड इंटरेस्ट कितना आ गया हमारे पास सात और सात चौदह और एक पंद्रह रुपये। तो कितना आ गया simple interest and compound interest का रेशियो आ गया हमारे पास चौदह रेशियो पंद्रह, ठीक है। अगला भी बिल्कुल सेम है, दस परसेंट का रेट है, then बटे में हंड्रेड वन बाई टेन, दस का कर देंगे स्क्वायर क्योंकि टाइम है दो साल का, तो प्रिंसिपल हो जाएगा सौ रुपये का। पहले साल पर कितना लगेगा एक बटे दस जो कि आ जाए दस रुपये, दूसरे साल पर कितना लगेगा एक बटे दस जो कि हो जाएगा दस रुपये। समझ गए बात। उसके बाद पहले साल वाले ब्याज पर फिर ब्याज लगा एक बटे दस जो कि हो जाएगा एक रुपया। तो सिंपल इंटरेस्ट कितना है बीस रुपये, और कंपाउंड इंटरेस्ट में ये और ऐड हो जाए कितना हो जाए इक्कीस रुपये, तो बीस बटे इक्कीस हो जाए इसका आंसर। अगले ना बिल्कुल सेम है, बिल्कुल इसकी डाल इसने रेशियो में तोड़ लेना और जो नीचे वाली वैल्यू है उसका स्क्वायर कर देना, वो हो जाए प्रिंसिपल, पहले साल का ब्याज दूसरे साल का ब्याज, simple interest and compound interest निकाल लेना, आंसर आ जाएगा आपके पास, ठीक है भाई। उसके बाद देख लो चालीसवां क्वेश्चन क्या कह रहा है, ये है भाई सिंपल इंटरेस्ट के इंस्टॉलमेंट के प्रॉब्लम। क्या कह रहा है, सम ऑफ पाँच हज़ार छः सौ सत्तर payable in three equal installment if rate of simple interest is पाँच percent, if interest is calculated on the rest of amount so that find the amount of equal installment. मतलब इंस्टॉलमेंट बतानी है हमने, ठीक है, और पाँच हज़ार छः सौ सत्तर रुपये हमने पे करनी है। तो पहली जो इंस्टॉलमेंट है भाई सौ रुपये मान लो, सारे की सारी कितनी है तीन है, ठीक है। तो पाँच परसेंट के हिसाब से देखो इस पर मिलेगा हमने जीरो के हिसाब से लेकर चलना। क्या करता है भाई, जैसे हम इंस्टॉलमेंट देते हैं ना, इंस्टॉलमेंट के क्वेश्चन हमें क्या होता है, जैसे हमने पहले साल दो सौ रुपये दे दिए तो ये कितने दिन तीन तीन साल तक चलेंगे, क्योंकि तीन साल तक है हमारी इंस्टॉलमेंट, क्योंकि तीन इंस्टॉलमेंट है, तीन ईयर के लिए, तीन साल के लिए मान के चल रहे हैं। तो जो सौ रुपये है ना दो साल के लिए रहते हैं हमारे ब्याज पे, मानते हो। तो जो सौ रुपये स्टार्टिंग वाले रहते हैं दो साल के ऊपर ब्याज पे, ये रहते हैं एक साल के लिए, और ये सौ वाला जब देते हैं तो हमारी किस्त पूरी हो लेती है। तो इस पर होगा भाई पाँच परसेंट मतलब दो बार दो दो साल के लिए पाँच परसेंट का इंटरेस्ट, इस पर होगा पाँच परसेंट का इंटरेस्ट एक साल के लिए, इस पर होगा पाँच परसेंट का इंटरेस्ट कोई भी टाइम के लिए, मतलब जीरो इंटरेस्ट होगा, ठीक है। तो यो कितना आज बन जाए हमारे पास, देखो पाँच परसेंट के हिसाब से, मतलब पहले साल का पाँच परसेंट, दो साल दूसरे साल का दस, मतलब दस परसेंट इसका, तो सौ का दस परसेंट कितना हो जाएगा दस रुपये, इसका दस, इसका पाँच परसेंट क्योंकि इस पर लगेगा। देखो तो मान के चलो भाई तीन इंस्टॉलमेंट है, ये दी हमने पहले साल और यहाँ हमारी ख़त्म होनी है तीसरे साल में, तो यहाँ तक कितना टाइम मिला है इसने, तो दो साल का टाइम मिला है ना, यहाँ एक साल का टाइम मिला है इसने, और इसने जीरो साल का टाइम मिला, मतलब यो दो साल तक बैंक वाले के पास रहे है, तो इसका भी उनको ब्याज देना पड़ेगा। तो सौ वाला है ना, इसमें दस परसेंट इसका ब्याज लगेगा था, क्योंकि पाँच परसेंट एक का, दो पर टाइम का कितना लग जाएगा दस परसेंट, इसका लगेगा एक साल का कितना पाँच परसेंट, क्योंकि सौ का पाँच परसेंट पाँच रुपये, इसका जीरो परसेंट तो जीरो ऐड हो जाए इसमें। तो कित कितनी किस्त बढ़ जाएंगी एक सौ दस की, एक सौ पाँच और सौ, जो कि बराबर आ जाएगा फाइव सिक्स सेवन जीरो। तो एक इसमें ऐड करो कितना आ जाएगा हमारे पास सौ दो सौ तीन सौ, तीन सौ पंद्रह आ जाएगा बराबर फाइव सिक्स सेवन जीरो। तो एक यूनिट बराबर आ जाएगी भाई अठारह के, ठीक है। तो हमने सौ पहले किस्त निकालनी है, किस्त कितने की हमारी सौ सौ की, तो सौ यूनिट किसके बराबर आ जाएंगे अठारह सौ रुपये के, सिंपल सी बात है, ठीक है। तो इसमें ये देखना जैसे किस्त होती है ना हमारी, उस पर लगता है इनका ब्याज, उसके हिसाब से हमें देने पड़ते हैं। जैसे अगला देख लो question, architect borrow man borrow rupees दो हज़ार पाँच सौ पचास, he return the money in two equal yearly installment, if the rate of interest is चार percent then find the value of each money. तो पहले कितनी होगी भाई। उसके बाद बात आती है भाई Compound Interest की। Compound Interest का देखो फॉर्मूला क्या है, अमाउंट बराबर है इंस्टॉलमेंट बटे में वन बाय में आर बटे सौ, आगे फिर इंस्टॉलमेंट वन बटे में आर बटे सौ का स्क्वायर, वन आई इंस्टॉलमेंट बटे में वन प्लस में आर बटे में सौ की पावर तीन। तो ये अगर जितने भी साल का होता जाएगा उस हिसाब से बढ़ता रहेगा। ये होता है एक साल तक यहाँ तक इतना, अगर दो साल तक पूछ ले तो इतना हो जाएगा, तीन साल तक पूछ ले तो इतना, फिर चार साल तक आई आई बटे वन प्लस are बटे तीन साल तक पहला फालतू किसी ने पूछता नहीं। तो इसमें क्या है, आर के टी बोरो दो हज़ार पाँच सौ पचास, तो अमाउंट की जगह आ जाएगा दो हज़ार पाँच सौ पचास बराबर है टू इक्वल ईयरली इंस्टॉलमेंट, मतलब दो साल के लिए इंस्टॉलमेंट लिए, रेट कितना है चार परसेंट का, मतलब वन प्लस में आर बाई हंड्रेड। अगली फेरे को इंस्टॉलमेंट है वन प्लस में आर बाई हंड्रेड का स्क्वायर, ठीक है। आर की जगह हम क्या रख देंगे, चार परसेंट का दे रखा है तो आर की जगह रख देंगे चार, यहाँ भी रख देंगे चार, तो सिंपल सी काट देंगे ना, एक बटे ये हो जाएगा, इसने सोल्व करेंगे पच्चीस, एक बटा पच्चीस हो जाएगा भाई यहाँ पे एक बटा पच्चीस, तो एल सी एम लेके इसने करेंगे पच्चीस, ये हो जाएगा छब्बीस बटे में पच्चीस, ठीक है। तो कितना आ जाए भाई टू फाइव फाइव जीरो बराबर इंस्टॉलमेंट, ये पच्चीस चला जाएगा ऊपर इसमें मल्टीप्लाई, तो कितना आ जाएगा पच्चीस बटे में छब्बीस का स्क्वायर, ठीक है। इसमें हम लेंगे आगे कॉमन। तो इस टाइप के सवाल देखो भाई कांस्टेबल में तो मैं पहले मना करा, कांस्टेबल में इंस्टॉलमेंट के सवाल नहीं आओ, दो हाई लेवल होता है ना उसमें आते हैं इंस्टॉलमेंट के सवाल, ठीक है। तो आई ले लेना हमने कॉमन, और पच्चीस बटे छब्बीस ले लेना एक और कॉमन, तो यहाँ कितना बच गया एक जमा में पच्चीस बटे छब्बीस बराबर टू फाइव फाइव जीरो, ठीक है। इसने भी सोल्व करेंगे, छब्बीस और पच्चीस हो जाएगा भाई इक्यावन बटे पच्चीस, छब्बीस और पच्चीस हो जाए इक्यावन बटे में छब्बीस। तो बस इन्हें सिंपल सोल्व कर लेंगे भाई, टू फाइव फाइव जीरो बटे में पच्चीस गुणा में इक्यावन गुणा में छब्बीस गुणा में छब्बीस। तो इसमें सोल्व करेंगे हमारा आंसर आ जाए। तो भाई आगे सोल्व करेंगे ना इसने, इसका आंसर आ जाए तेरह सौ बावन निकल गया, क्योंकि पच्चीस जाएगा पच्चीस एकम पच्चीस और पच्चीस दूनी पचास, एक सौ दो गुणा छब्बीस गुणा छब्बीस बटे इक्यावन करेंगे तेरह सौ बावन आ जाए इसका आंसर, ठीक है। तो मैंने भाई इसका फॉर्मूला बता दिया, वो नोट डाउन कर लेना, अगली वीडियो कराऊंगा अगले चैप्टर में। वैसे आगे बिल्कुल सारे के सारे सेम सवाल हैं। Compound Interest और सिंपल इंटरेस्ट के इंस्टॉलमेंट के सवाल बहुत कम पूछे जाते हैं कांस्टेबल के लेवल में, ठीक है। तो Compound Interest वाला तो मैंने बता दिया फॉर्मूला, अमाउंट बराबर है इंस्टॉलमेंट अपॉन में वन बाय में आर बटे हंड्रेड, फिर इंस्टॉलमेंट वन बाय में आर बटे हंड्रेड की पावर दो, तीन साल के लिए थे पावर तीन, चार साल के लिए पावर चार, ऐसे हमने करना है सोल्व। और अमाउंट वो है जो हमने बोरो कर रखी है, जो लोन ले रखा है वो जो देना हमने, ठीक है। सिंपल इंटरेस्ट का बता दिया, सौ सौ लेकर ब्याज जोड़ना है और बराबर रख देना जो हमने ले रखी है, ठीक है। तो आज के लिए भाई इतना ही। अगर वीडियो बढ़िया लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दियो। आज ने सब्सक्राइब कर रखा था, जो नोटिफिकेशन बेल वाली आइकन उस पर क्लिक कर देना ताकि जो भी नई वीडियो डालूँ आपने पता लग जाए। धन्यवाद।